Hello friends, this is Rahul and welcome to JRF Dreamers. So friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं unit two that is accounting and auditing in detail. In detail in the sense हम कह सकते हैं कि मैं इसमें ऑलमोस्ट वो सारे टॉपिक्स कवर अप करने वाला हूं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स, अगर इसे प्रीवियस वीडियो की बात की जाए तो मैं ऑलरेडी आपके साथ यूनिट फर्स्ट डिस्कस कर चुका हूं। I hope कि आपने उस वीडियो को भी देख लिया होगा और जो भी कंसेप्ट मैंने उसके अंदर बताया है वो आपके क्लियर हो गए होंगे। ओके, सो वीडियो अगर फ्रेंड्स आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक जरूर करना और अगर आपको कहीं प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को सॉल्व कर सकूं। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मैं कौन-कौन से जो टॉपिक्स हैं जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो टॉपिक्स हैं ये लास्ट टेन ईयर्स को एनालाइज करने के बाद ही बताए गए हैं। सो, अगर उन टॉपिक्स की बात करें जैसे ACCOUNTING कंसेप्ट्स और प्रिंसिपल्स हो गया, पार्टनरशिप अकाउंट में से भी आपको एक क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें फोर फीचर में से प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो है डेफिनेटली देखने को मिलता है। होल्डिंग एंड कंपनीज अकाउंट में से आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद मार्जिनल कॉस्टिंग और ब्रेक इवन एनालिसिस, इसके जो फॉर्मुलेज हैं इसमें से भी आपको एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। उसके हम बात करें बजटरी कंट्रोल हो गया, fund flow analysis and cash flow analysis काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। ह्यूमन रिसोर्सेज ACCOUNTING मेथड्स, इसके जो मेथड्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद verification and valuation of assets, audit reports, तो ऑडिट रिपोर्ट्स टॉपिक भी है जो भी वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इन चीज़ों पर हम कुछ ज़्यादा फोकस करेंगे, बाकी टॉपिक्स हम ऑलमोस्ट सारे ही कवर अप करेंगे इसके अंदर। सो, सबसे पहले बात करते हैं basic accounting principle, concept and convention. तो अगर इस टॉपिक में बात की जाए तो लास्ट टेन ईयर्स को एनालाइज किया जाए तो बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट में से आपको कई बार क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, उसको भी हम इसमें कवर अप करेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कुछ ACCOUNTING कंसेप्ट्स हैं, कुछ ACCOUNTING कन्वेंशंस हैं। तो आपको पता होना चाहिए, सबसे पहला क्वेश्चन तो हमारे पास यही आ सकता है कि which one of the following is not the accounting concept और which one of the following is not the accounting convention. तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपको यहीं से पता होना चाहिए। तो कौन-कौन से हमारे ACCOUNTING कंसेप्ट्स हैं और कन्वेंशन एक बार ये देख लेते हैं। जैसे कि मनी मेजरमेंट कंसेप्ट हो गया, बिजनेस एंटिटी हो गया, गोइंग कंसर्न हो गया, कॉस्ट ड्यूल एस्पेक्ट कंसेप्ट हो गया, ACCOUNTING पीरियड कंसेप्ट हो गया, मैचिंग कंसेप्ट हो गया, रियलाइजेशन हो गया, ऑब्जेक्टिविटी हो गया, एक्रुअल हो गया। तो आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए, जो भी हमारे अकाउंट्स बनते हैं, जितने भी हमारे ACCOUNTING प्रैक्टिस फॉलो की जाती है वो हमारी एक्रुअल कंसेप्ट के ऊपर बेस पर की जाती है। उसके बाद कन्वेंशन की बात करी जाए तो डिस्क्लोजर हो गया, कंसिस्टेंसी हो गया, कंजर्वेटिज्म हो गया और मटेरियलिटी हो गया। तो ये हमारे कुछ ACCOUNTING कंसेप्ट्स है और ये कन्वेंशन है। अब हम डिस्कस करते हैं इनके बारे में। चलिए सबसे पहले बात करते हैं बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट, क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी, काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, डेट्स वाई मैंने इसको सबसे ऊपर रखा है। सो, अगर हम बात करें बिजनेस एंटिटी कंसेप्ट, तो ये क्या कंसेप्ट है? देखो ये एक ऐसा कंसेप्ट है जो कि ये मान के चलता है जो बिजनेस है और जो ओनर है वो दोनों क्या है, एक सेपरेट एंटिटी है। जो बिजनेस है वो ओनर से सेपरेट एंटिटी है, ठीक है। The concept implies that a business unit is separate and distinct from the person who has supplied capital to it.
मतलब कैपिटल किसने लगाई होगी बिजनेस के अंदर, ओनर ने, ठीक है। अब जो ओनर है वो क्या है, एक क्रेडिटर है किसका, बिजनेस का, मतलब कि एटलीस्ट वो उतना पैसा तो लेके जाएगा ही बिजनेस से कल को अगर बिजनेस डिसॉल्व होता है तो, ठीक है। तो the concept state that business unit is separate and distinct from the person who has supplied capital to it. This means that a business and owner should be treated separately. तो बिजनेस और ओनर दोनों को क्या ट्रीट किया जाएगा, सेपरेट ट्रीट किया जाएगा। और यही रीजन है कि जो बिजनेस ओनर है वो उसके ऊपर क्या चार्ज करता है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल चार्ज करता है, ठीक है, क्योंकि वो दोनों क्या है, एक सेपरेट सेपरेट बिजनेस क्या सेपरेट एंटिटी है, किससे, ओनर से। उसके बाद हम बात करते हैं मनी मेजरमेंट कंसेप्ट। इस कंसेप्ट से ही इसके, आपको मीनिंग क्लियर होगा होगा, money measurement concept. Okay, money is the only unit of measurement that can be employed to achieve homogeneity of financial data. So accounting records only those transactions which can be expressed in terms of money. तो हम अकाउंट्स में उन्हीं चीज को लेके चलते हैं जिनको हम मनी की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, ठीक है। जिस चीज़ों को, जिन चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, मनी की फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं, उन्हीं को हम अपने अकाउंटेंसी में, अकाउंट्स में शो करते हैं, ठीक है। बैलेंस शीट हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, तो उन्हीं चीज़ों को हम शो करते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं गोइंग कंसर्न कंसेप्ट। तो ये कंसेप्ट क्या कहता है, देखो ये कंसेप्ट कहता है कि जो बिजनेस है, business unit has a reasonable expectation of a continuing business at a profit of an indefinite period of time. जब भी हम बिजनेस स्टैब्लिश करते हैं, हम ये सोच के स्टैब्लिश नहीं करते कि हम एक साल चलाएंगे, दो साल चलाएंगे, हम ये सोच के स्टैब्लिश करते हैं कि हमारा बिजनेस जो है लंबे समय तक चलता रहेगा। Okay, so a business unit is deemed to be a going concern and not for a gone concern. तो हम ये एज्यूम करके चलते हैं कि जो हमारा प्रॉफिट अर्निंग होगा वो इंडेफिनेट पीरियड के लिए होगा, ना कि कुछ एक सीमित समय के लिए। मतलब कि हम कहेंगे चार पाँच साल के लिए ही हम बस अपना बिजनेस चलाएंगे, ऐसा सोच के कोई भी बिजनेस नहीं करता। वो हमेशा एक लंबे समय के लिए सोच के ही बिजनेस करता है कि मैं काफ़ी टाइम इस बिजनेस को इंडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम के लिए मैं इस बिजनेस को चलाऊंगा। उसके बाद हम बात करते हैं historical cost concept. Going concept, cost concept implies that an asset is recorded in the books on the basis of their original cost. तो हिस्टोरिकल कॉस्ट कंसेप्ट हमें ये कहता है कि आप अकाउंट्स में जितने भी अपने जो असेट्स की वैल्यू लिख रहे हो वो आप हिस्टोरिकल कॉस्ट, मतलब कि जिस रेट पर हमने उस असेट्स को परचेज किया था हम उसी रेट पर उस चीज़ को क्या करेंगे, मेंशन करेंगे, ठीक है। उसमें से हम depreciation side by side deduct करते जाएंगे, लेकिन हम हिस्टोरिकल कॉस्ट पर ही हम क्या करेंगे, अमाउंट शो करेंगे जिस कॉस्ट पर हम लिया था। In the first year of accounting, first year में, फिर सब्सिक्वेंटली हम क्या करेंगे, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगाते जाएंगे और उसकी वैल्यू जो है रिड्यूस होती जाएगी हर साल। ओके, उसके बाद हम बात करते हैं ड्यूल एस्पेक्ट कंसेप्ट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। आपको पता है कि कोई भी ट्रांजैक्शन होती है, अगर मैंने किसी से पैसे लिए हैं या किसी को दिए हैं या डेटर से मेरे को पैसे मिले हैं, तो हर एक ट्रांजैक्शन का जो इफेक्ट होता है वो दो जगह देखने को मिलता है। ओके, तो according to this concept every debit must have a corresponding credit. अगर कहीं डेबिट हो रहा है तो कहीं ना कहीं वो क्या हो रहा होगा, क्रेडिट हो रहा होगा, ठीक है। मैंने अपने एम्प्लॉय को सैलरी दी, ठीक है, सैलरी दी, ठीक है, तो क्या हुआ, मेरा कैश अकाउंट जो हो गया, बिजनेस का जो कैश अकाउंट है वो क्या हो गया, क्रेडिट हो गया, सॉरी डेबिट हो गया। Okay, and vice versa. And upon this accounting equation assets is equal to equities liabilities plus capital. तो असेट्स जो होते हैं वो हमारे लाइबिलिटीज प्लस कैपिटल होते हैं। आपको पता है कि बैलेंस शीट की दोनों साइड जो होती है वो इक्वल होती है। अगर एक चीज़ कम हो रही है तो हमारी दूसरी चीज़ बढ़ रही है, या दूसरी चीज़, मतलब दोनों साइड इक्वल इफेक्ट देखने को हमको मिलेगा। उसके बाद हम बात करते हैं ACCOUNTING पीरियड कंसेप्ट। तो ACCOUNTING पीरियड कंसेप्ट हमें क्या कहता है, as we studied in our going concern concept that business will run for an indefinite period, but the stakeholder, government and the owner can wait till the dissolution of business. So to know the profit and loss of the business it is reasonable to divide the life of a business into accounting period. देखो अभी से हमने पहले डिस्कस किया था गोइंग कंसेप्ट कंसेप्ट, उस कंसेप्ट के अंदर हमने डिस्कस किया था कि जो बिजनेस है वो लंबे समय तक काम करेगा। अब इतने लंबे समय तक अगर हमको प्रॉफिट कैलकुलेट करना पड़ गया तो हम कैसे करेंगे? इस करके हमने कौन से कंसेप्ट का यूज किया, ACCOUNTING पीरियड कंसेप्ट, कि हमने एक पर्टिकुलर ACCOUNTING ईयर बना लिया जिसके अंदर जो है हम मान के चलेंगे कि एट द एंड हम जितना भी उस साल में हमको प्रॉफिट या लॉस हुआ है हम उसको कैलकुलेट कर सकें, ठीक है। क्योंकि गोइंग कंसर्न कंसेप्ट तो हमें कहता है कि इंडेफिनेट पीरियड के लिए हमारा बिजनेस चलेगा, जब उसकी कोई समाप्ति ही नहीं है तो हम अपना प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करेंगे। इसलिए हम इस कंसेप्ट का यूज करा कि हम अपने बिजनेस को जो है कुछ पीरियड्स डिसाइड कर लेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम अपना प्रॉफिट जो है कैलकुलेट करते रहेंगे। तो हमारा जो ACCOUNTING पीरियड है वो जनरली 1 अप्रैल से 31 मार्च तक कैलकुलेट किया जाता है। उसके बाद हम बात करते हैं matching concept. The most important objectivity of running a business is to ascertain profit periodically. This determine the profit of a particular period is essential matching the revenues recognized during the period and the cost to be allocated. तो मैचिंग कंसेप्ट के अंदर हम क्या करते हैं, हम अपनी रेवेन्यू को कॉस्ट से मैच करते हैं, ठीक है। अगर मान लो मैंने कुछ यूनिट्स सेल करी हैं तो उस यूनिट्स को बनाने में कितना मेरा खर्चा आया था, उसकी जो कॉस्ट होगी और जितनी यूनिट सेल करी है उससे जो रेवेन्यू आया, हम उन दोनों को कंपैरिजन करके देखते हैं और जो हमें प्रॉफिट हुआ वो क्या है, उन दोनों का डिफरेंस ही होगा। ओके, ये हमारा मैचिंग कंसेप्ट कहता है। उसके बाद हम बात करते हैं रियलाइजेशन कंसेप्ट। अब रियलाइजेशन कंसेप्ट क्या कहता है, According to realization concept, revenue is recognized on the date when the property in the goods passes to the buyer and becomes legally liable to pay. तो रियलाइजेशन कंसेप्ट हमें ये कहता है कि हम क्या करेंगे, हम रेवेन्यू तब रिकॉग्नाइज करेंगे, मतलब हम तब कहेंगे कि हमारे यूनिट सेल हो चुकी हैं जब जो प्रॉपर्टी है, जो ओनरशिप है गुड्स की, वो पास हो जाएगी टुवर्ड्स द बायर, बायर की तरफ वो पास हो जाएगी। पैसे आए हो या ना आए, ना आए हो उस चीज़ का कोई मैटर नहीं है, जब उसकी जो ओनरशिप है वो पास कर दी जाएगी टुवर्ड्स द बायर, हम मान के चलेंगे कि हमारा जो रेवेन्यू है वो रिकॉग्नाइज्ड हो चुका है। उसके बाद हम बात करते हैं accrual concept. Most important concept है एक्रूअल कंसेप्ट। अब एक्रूअल कंसेप्ट हमें क्या कहता है, the essence of accrual concept is that revenue is recognized when it is realized, that is when sale is complete or service are given, and is immaterial whether cash is received or not. तो एक्रूअल कंसेप्ट हमें ये कहता है कि आप रेवेन्यू को तब रिकॉग्नाइज करो जब आपने सेल कर दिया है, मतलब कि जब आपने ओनरशिप को ट्रांसफर कर दिया है, ये नहीं कि जब आपके पास कैश मिला या नहीं मिला। ओके, ये कहता है एक्रूअल कंसेप्ट। मतलब कि मान लो कि मैंने किसी को, अ, 15,000 यूनिट सेल कर दिया है, लेकिन उसने मेरे को पैसे नहीं दिए, लेकिन वो मेरे लिए डेटर तो बन चुका ना, आज नहीं दिए वो कल तो दे ही देगा मेरे को पैसे, तो वो एक्रूअल कंसेप्ट का एक पार्ट है।
उसको मैं अपने अकाउंट में शो करूंगा as a debtor. Similarly expenses are recognized in the accounting period in which they help in earning the revenue whether cash is paid और नॉट. सेम कंसेप्ट एक्सपेंसेस पर भी एप्लीकेबल होता है। अगर मेरा कोई एक्सपेंस है, किसी को मैंने देना है इस डेट पर, लेकिन मैंने उसको कैश पेड नहीं किया, तो वो मेरे लिए क्या बन जाएगी, लाइबिलिटी बन जाएगी, ठीक है। तो उसको पे तो मेरे को करना ही पड़ेगा। अब मैंने कैश नहीं पेड किया तो इसका मतलब ये थोड़ा ना कि मैं उसको अपने अकाउंट्स में शो नहीं करूंगा, तो उसको शो तो करना ही पड़ेगा मुझे, ओके। तो ये होता है एक्रूअल कंसेप्ट। तो जनरली अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे अकाउंट्स में कौन सा कंसेप्ट फॉलो किया जाता है, तो वो एक्रूअल कंसेप्ट है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कुछ ACCOUNTING कन्वेंशंस भी हमारी, इसमें से भी क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, तो पढ़ लेते हैं इसके बारे में भी। सबसे पहला आता है कन्वेंशन ऑफ कंसिस्टेंसी। अब ये कन्वेंशन क्या कहती है, it implies that accounting rules, practice, convention should be followed, continuously followed and applied. मतलब कि जो हम ACCOUNTING रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, जो हम इस ACCOUNTING पीरियड में फॉलो कर रहे हैं, हम ये एज्यूम करके चलते हैं कि हम उसको लंबे समय के लिए फॉलो करते रहेंगे, ठीक है। जो जो से हम ACCOUNTING प्रिंसिपल्स को फॉलो कर रहे हैं उन्हीं को हम एज्यूम करके चलते हैं कि नेक्स्ट ईयर और उससे नेक्स्ट ईयर भी हम उसी चीज़ को फॉलो करेंगे। Convention of full disclosure. Full disclosure कह रहा है कि इसमें कहते हैं कि जितनी भी मेरी मटेरियल इन्फॉर्मेशन है, ऑल मटेरियल इन्फॉर्मेशन कौन सी होती है, वो इन्फॉर्मेशन जो कि स्टेक होल्डर्स के काम की होती है, ठीक है। अब मान लो शेयर होल्डर ने मेरी बिजनेस में पैसा लगा रखा है, अब उसके काम की इन्फॉर्मेशन कौन सी होगी कि मेरे बिजनेस में कौन कौन से एम्प्लॉयज वर्क करते हैं, कितना मेरे को प्रॉफिट हो रहा है, कितने मैंने एसेट्स परचेज करे हैं, ये सब चीज़ें काम की है। तो इन सारी इन्फॉर्मेशन को मेरे को फुली डिस्क्लोज करना पड़ेगा, किसको, स्टेक होल्डर्स को, ठीक है। All information which is of material interest to proprietors और क्रेडिटर्स एंड इन्वेस्टर्स should be disclosed in the accounting statements. तो उन सब इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करना जरूरी है, ये कहता है कन्वेंशन ऑफ फुल डिस्क्लोजर। उसके बाद हम बात करते हैं कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेटिज्म और prudence. The main motto of this convention is anticipate no profit but provide for all possible losses. तो ये कन्वेंशन क्या कहता है कि देखो कंजर्वेटिज्म नाम से कुछ रिकमेंड हो रहा होगा, कंजर्वेटिज्म अपने आप को कंजर्व करके चलना। कंजर्व इन द सेंस, अगर मुझे पता है कि मुझे आज से दस दिन बाद कोई प्रॉफिट हो सकता है, मैं उसको अपने अकाउंट्स में शो नहीं करूंगा। लेकिन अगर मुझे ये पता है कि मुझे दस दिन बाद लॉस भी हो सकता है, तो उस लॉस को मैं आज ही रिकॉर्ड करके चलूंगा। तो ये कौन सी होती है, ये होता है सेफ प्ले, इसको हम कहते हैं safe play policy. Okay, safe play in the sense हम कह सकते हैं कि अगर मान लो कि मुझे दस दिन बाद लॉस नहीं हुआ और मैंने उसको आज ही रिकॉर्ड कर लिया, आज तो मेरा प्रॉफिट कम हो गया, बट इन द सेंस अगर दस दिन बाद मेरे को लॉस नहीं हुआ तो मेरे लिए प्रॉफिट जो है डबल हो जाएगा, ये मेरे लिए एक अच्छी बात होएगी, ठीक है। अगर मेरे को प्रॉफिट होना है दस दिन बाद, मैंने उसको आज रिकॉर्ड नहीं किया और वो दस दिन बाद हो गया, तो वो मेरे लिए वैसे ही फायदा रहेगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं safe play convention of conservatism. Okay, convention of materiality क्या कहता है, materiality means that all material fact should be disclosed in accounting, ठीक है। This materially implies whether the transaction any significant effect on the business. तो हम अगेन, um, कुछ फुल डिस्क्लोजर में हम अपनी सारी डिस्क्लोज करेंगे, Which is of material interest, sorry convention of full disclosure जो है उसमें हम सारी की सारी इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करेंगे, जबकि मटेरियलिटी में जो है जो इन्फॉर्मेशन मटेरियल है, जो उनकी काम की इन्फॉर्मेशन है, हम सिर्फ उसी को डिस्क्लोज करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ी सी आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा चेंज करना पड़ेगा यहाँ पे बाय मिस्टेक। जो सारी की सारी फुल डिस्क्लोजर से हम कह सकते हैं कि सारी की सारी इन्फॉर्मेशन हमें डिस्क्लोज करनी पड़ेगी, चाहे वो मटेरियल है चाहे वो इमटेरियल है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मटेरियलिटी में क्या है, हमें सारी की सारी जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि उनके इंटरेस्ट की है, हम उनको सारा को सारा को क्या करेंगे, डिस्क्लोज करेंगे, ठीक है। I hope कि आपको ये चार के चार कन्वेंशन जो है क्लियर हो गई होंगी। सो चलिए मूव करते हैं। अब हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ पार्टनरशिप। तो पार्टनरशिप कंसेप्ट जो है, आपको अगर मैं कहूँ तो इसमें से कौन सा क्वेश्चन आपको ज़्यादा देखने को मिल सकता है, वो है गुडविल का। गुडविल कैलकुलेशन का regarding इसके ऊपर कई बार क्वेश्चन आ चुका है। तो सिंपल क्वेश्चन होता है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वो आप सिंपल वैसे भी कर लोगे। सो चलिए देखते हैं। अगर हम बात करें इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आता है कि ये कब आया था, तो 1932 में इंडियन पार्टनरशिप एक्ट आया था। एक एक्ट आता है एलएलपी, लिमिटेड लाइबिलिटी, वो 2008 में आया था, ये चीज़ आपको याद रखना है। तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1992, तो 1932 defines a partnership as the relation between two or more person who have agreed to share the profit from a business carried by owned by all, either all of them or any one of them acting for all. तो इंडियन पार्टनरशिप कहता है कि एक्ट ने डिफाइन करके पार्टनरशिप क्या है। तो पार्टनरशिप क्या है, रिलेशन है दो या दो से ज़्यादा पर्सन के बीच में जो कि आए हैं किस चीज़ के लिए, प्रॉफिट को शेयर करने के लिए, ठीक है। चाहे वो एक पर्सन के थ्रू चला रहा हो जो कि सबके बिहाफ पे एक्ट कर रहा हो, या सबके थ्रू चला रहा हो, ठीक है, उसको हम कहेंगे पार्टनरशिप। अब एसेंशियल एलिमेंट्स कौन से होते हैं, क्वेश्चन अगेन यहां से आ सकता है कि which one of the following is the essential elements of partnership. Okay, so there must be an agreement. सबसे पहली बात तो उनके बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए। दूसरी बात प्रॉफिट शेयरिंग, प्रॉफिट, वो प्रॉफिट को शेयर करने के लिए उनका एग्रीमेंट होना चाहिए। थर्ड है बिजनेस कैरिड बाय ऑल और any one of them acting for all. तो बिजनेस जरूरी है कि या तो सबके थ्रू चलाया जाए या फिर एक आधे के थ्रू चलाया जा रहा है तो वो सबके बिहाफ पे एक्ट कर रहा हो, ठीक है। तो इसे कहेंगे हम असेंशियल एलिमेंट्स है किस चीज़ के पार्टनरशिप के। तो क्वेश्चन आपका यहाँ से भी आ सकता है। अब बात करते हैं पार्टनरशिप डीड। अब पार्टनरशिप डीड क्या है, एक इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है। So partnership agreement is in written form is called partnership deed. जो पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट होता है उसको जो रिटन फॉर्म में जो उसको बनाते हैं, जो एग्रीमेंट बनाते हैं, उसको हम कहते हैं पार्टनरशिप डीड। अब पार्टनरशिप डीड में क्या क्या इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होते हैं, इसके अंदर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होता है कि किस रेशियो में हम प्रॉफिट शेयर करेंगे वो मेंशन होती है। इंटरेस्ट, ड्राइंग और कैपिटल, तो कैपिटल कितना हमारा ड्राइंग का इंटरेस्ट होगा, कितना हमारा कैपिटल का इंटरेस्ट होगा वो होता है। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, सॉरी ये दोनों रिपीट हो गया, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होते हैं। ड्यूरेशन ऑफ पार्टनरशिप, तो कितने लंबे समय तक हमारी पार्टनरशिप चलेगी ये भी उसके अंदर मेंशन होता है, ठीक है। और भी कई एलिमेंट्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट है, वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं।
ओके, अब provision in case of partnership deed silent, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो उसमें कौन कौन से प्रोविजन एप्लीकेबल होंगे। तो सबसे पहला है कि profit must be share equally. अगर मान लो कि हमने एग्रीमेंट बनाया ही नहीं तो उस टाइम पे जो प्रॉफिट होगा वो इक्वली शेयर होगा किसके बीच में, पार्टनर्स के बीच में। No remuneration is allowed, important point अगला आता है कि कोई रेम्यूनरेशन नहीं दी जाएगी पार्टनर्स को, किसी भी तरह की कोई सैलरी नहीं दी जाएगी अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है। No interest on capital, partners को कैपिटल पे इंटरेस्ट भी नहीं दिया जाएगा। No interest on drawing is charge, interest on drawing पर भी कोई, ड्राइंग पर भी कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं किया जाएगा। इंटरेस्ट ऑन लोन, अगर पार्टनर से कोई लोन दे रखा है फर्म को तो उसको जो है सिक्स परसेंट इंटरेस्ट पर उसको चार्ज किया जाएगा, प्रोवाइड किया जाएगा, सिक्स परसेंट इंटरेस्ट प्रोवाइड किया जाएगा लोन पर। ओके, तो ये चीज़ आपको याद रखना है, क्वेश्चन अगेन इस पे आ सकता है। चलिए अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ पार्टनर्स। पार्टनर्स कितने तरह के होते हैं? पार्टनर्स कई तरह के होते हैं। एक होता है एक्टिव पार्टनर। अब नाम से सजेशन हो, नाम से ही हमको रिकमेंड हो रहा है कि एक्टिव पार्टनर कौन होगा, जो एक्टिवली फर्म के अंदर पार्टिसिपेट कर रहा है हर एक चीज़ के अंदर, डिसीजन मेकिंग के अंदर भी और दूसरी एक्टिविटीज़ के अंदर भी। He takes active participation in the business of the firm. तो फर्म के बिजनेस में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है उसको हम कहेंगे एक्टिव पार्टनर। वो कैपिटल कंट्रीब्यूट करता है, प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर शेयर भी लेता है, also participate in the daily activities, और डेली एक्टिविटीज के अंदर भी क्या करता है, पार्टिसिपेट करता है। उसके बाद हम बात करते हैं डोरमेंट पार्टनर। अब ये डोरमेंट पार्टनर कौन होता है? अगर डोरमेंट पार्टनर की बात करें तो इसको हम कहते हैं स्लीपिंग पार्टनर। अब स्लीपिंग इन द सेंस ये नहीं कि जो फर्म में आया और आके सो गया, फिर जब टाइम हुआ तो चला गया। स्लीपिंग पार्टनर वो होता है, he will not participate in the daily functioning, वो डेली फंक्शनिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, but he will still have to make his share of contribution to the capital. लेकिन जितना हिस्सा उसका कैपिटल में बनता है, जितने हिस्से के लिए वो उसने पार्टनरशिप करी है, उतनी वो कैपिटल जरूर देगा फर्म को। ठीक है, वो एक्टिवली डिसीजन मेकिंग नहीं है, वो डिसीजन नहीं ले रहा फर्म के अंदर, लेकिन वो जितना उसका कैपिटल का हिस्सा है वो प्रोवाइड कर रहा है। In return he will have to share in the profit, his liability will also unlimited. उसकी लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड होती है और उसका जितना हिस्सा बनता है उसको प्रॉफिट में भी उतना ही पार्टिसिपेशन उसको मिलेगा। ओके, बस फर्क इसका इतना यहाँ पे ये आ जाता है कि वो एक्टिवली डिसीजन नहीं लेगा फर्म के अंदर, वो एक्टिव पार्टनर ही ले सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं secret partner. Okay, secret partner कौन होता है? Here the partners association with the firm is not public knowledge, he will not represent the firm to outside agents और पार्टी। तो ये क्या होता है कि देखो, सीक्रेट पार्टनर वो होता है जिसकी किसी दूसरे के पास इंफॉर्मेशन नहीं होती। जितनी भी आउटसाइड पार्टीज होती हैं, कहीं जब हम उनके साथ डील करते हैं तो हम उनको बताते हैं कि हमारी फर्म का कौन-कौन पार्टनर है, लेकिन हम अपने सीक्रेट पार्टनर्स के बारे में उनको नहीं बताते हैं। ठीक है, He will not represent the firm to outside partners other than his participation with respect to capital, profit, management and liability will be the same. लेकिन कंडीशन यहाँ पे ये रहती है कि वो प्रॉफिट भी लेता है, कैपिटल भी कंट्रीब्यूट करता है, बस फर्क इसमें इतना आ जाता है कि उसका नाम डिस्क्लोज नहीं किया जाता आउटसाइड पार्टीज को। वो पार्टनर तो रहते हैं लेकिन उनका नाम डिस्क्लोज नहीं किया जाता है, that's why इनको हम सीक्रेट पार्टनर्स कहते हैं।
चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पे। इसके बाद आता है नॉमिनल पार्टनर। अब नॉमिनल पार्टनर कौन होता है? The partner is only in a partner in name, जो सिर्फ नेम के लिए पार्टनर आता है। He allowed the firm to use the name of his firm. अब क्या होता है कि कई लोग ऐसे होते हैं जिनका नाम काफी होता है मार्केट के अंदर, ठीक है। अब जैसे मान लो कि मुकेश अंबानी है, अब मैं कहूँ मैंने एक फर्म खोल ली और मैं कहूँ कि मैं मुकेश अंबानी को अपनी फर्म का पार्टनर बना लेता हूँ। अब उसके नाम से ही बस इतनी गुडविल हो जाएगी कि पूछो मत, ठीक है, चाहे वो कैपिटल भी ना कंट्रीब्यूट करे, बट अगर मैं उसको अपना पार्टनर बना लूँ तो वाकई में मेरी तो चांदी चांदी हो जाएगी। ओके, तो इससे कहते हैं कि नॉमिनल पार्टनर, जो सिर्फ अपना नाम कंट्रीब्यूट कर रहा है, कैपिटल नहीं कंट्रीब्यूट कर रहा। To use the name of the firm and attached goodwill, but he is no way to contribute to the capital. तो वो कैपिटल कंट्रीब्यूशन नहीं करता। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे यही है कि वो कैपिटल को कंट्रीब्यूट नहीं करता, सिर्फ अपना नेम देता है। मतलब कह सकते हैं कि ये सीक्रेट पार्टनर के बिल्कुल अपोजिट है। He does not involve himself in the firm business but his liability too will unlimited, लेकिन उसकी लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड रहती है। पार्टनर्स बाय एस्टोपल, अब इसका मतलब क्या है? If a person makes it to out to be through his conduct a behavior that they are partner in a firm and it doesn't correct them, then he become a partner by estoppel. However, this partner will to have unlimited liability. Partner by estoppel in the sense हम कह सकते हैं कि मान लो एक मीटिंग हो रही थी और एक मीटिंग के अंदर कुछ पर्सन्स बैठे थे, वही मीटिंग हो रही थी कि हम पार्टनर बनने, हम कोई बिजनेस स्टार्ट करेंगे, बताओ कौन कौन, मतलब कि उसमें किस किस की सहमति है, ठीक है। अब एक पर्सन ऐसा बैठा था जिसने मुंह हिला के तो कह दिया कि चलो ठीक है मैं पार्टनर बनने के लिए तैयार हूँ, बट अपने वर्ड से एक्सप्रेस नहीं किया, मतलब अपने बिहेवियर से तो ये शो कर दिया कि वो पार्टनर बनने के लिए तैयार है, लेकिन वो इन रियलिटी वो ये नहीं चाहता था कि पार्टनर बनना नहीं चाहता था, तो उसका एग्रीमेंट में नाम लिख दिया। अब वो पार्टनर तो बन गया लेकिन उसकी मन मर्जी के अकॉर्डिंग नहीं बना, वो तो चाहता ही नहीं था कि मैं पार्टनर बनूं, लेकिन उसने बिहेवियर इस तरह का शो कर दिया कि वो पार्टनर, दूसरों ने सोचा कि पार्टनर बनने के लिए तैयार है, तो इसको कहते हैं पार्टनर बाय एस्टोपल, जो अपने बिहेवियर से ऐसा शो कर दे कि मैं पार्टनर बनने के लिए तैयार हूँ। तो अब उसको पार्टनरशिप में जब उसका एग्रीमेंट में नाम लिखा गया तो वो पार्टनर कहलाएगा फर्म का, तो उसकी लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड रहेगी फर्म के अंदर। ओके, I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गुडविल, काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है गुडविल का। इसमें से आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने को मिलेगा, गुडविल का देखने को मिल जाता है, और सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशियो के रिगार्डिंग भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। चलिए देखते हैं अब गुडविल क्या है। गुडविल एक इंटेंजिबल एसेट्स है। Intangible assets in the sense हम कह सकते हैं जिसको हम टच नहीं कर सकते, सीन नहीं कर सकते। Arises in the course of business, purchase of one business by another business. अब one business by another business in the sense हम कह सकते हैं कि मैंने मान लो किसी की शॉप खरीद ली, चली चलाई, ठीक है। अब उस शॉप काफ़ी पुरानी शॉप थी, अब कह सकते हैं ना उस शॉप की कोई ना कोई गुडविल तो होगी। जब मैंने उससे खरीदा, उसने अपने लैंड के पैसे तो लगाए लगाए, साथ में कुछ एक्स्ट्रा पैसे इंक्लूड करके मेरे को बताए किस चीज़ के, उसकी गुडविल लगती थी उस शॉप के अंदर, ठीक है। तो ये था goodwill.
It is symbolize of non monetary assets of organisation. Goodwill arising in the course of an acquisition is measured as the excess of consideration paid over the fair value of assets. अब मान लो कि एक शॉप है, मैंने किसी को कहा कि अपनी शॉप सेल करने के लिए, उस शॉप में ऑलरेडी सामान भी था, तो जब मैंने उसे कहा कि आप कितने का बेचोगे, तो उसने सब कुछ असेट्स कैलकुलेट करने के बाद कहा कि ये सेट सारी बनती है पाँच लाख की, ठीक है, पाँच लाख की टोटल असेट्स बनती है लैंड मिला के। उसने कहा कि आप मुझे पाँच लाख साठ हज़ार पे कर देना। मैंने कहा कि भाई साहब जब आपकी असेट्स जो है पाँच लाख की बनती है, आप मुझे पाँच लाख साठ हज़ार किस चीज़ के मांग रहे हो? तो उसने सिंपल सा एक आंसर दिया, उसने कहा कि साठ हज़ार मेरी गुडविल की है। तो गुडविल किस चीज़ की है भाई? उसने दस साल काम किया, कुछ कस्टमर्स क्रिएट करे, अब मैं उसकी वही शॉप खरीद रहा हूँ तो उसकी गुडविल के साठ हज़ार रुपये तो बनते ही हैं, ठीक है। तो वो अमाउंट जो कहलाएगा वो गुडविल का कहलाएगा। हालांकि वो एक असेट्स है लेकिन मेरे को दिख नहीं रही है, उसको ना मैं सीन कर सकता हूँ ना मैं टच कर सकता हूँ, ठीक है। तो I hope आपको गुडविल का कंसेप्ट जो है क्लियर हो गया होगा। चलिए अब मूव करते हैं। अब कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि गुडविल को अफेक्ट करते हैं? कई बार आ जाता है क्वेश्चन कि fact which one of the following is the factor affecting goodwill. Okay, तो कौन कौन से फैक्टर हैं देख लेते हैं। क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट, कि प्रोडक्ट की क्वालिटी, आप कितनी अच्छी क्वालिटी का माल बेच रहे हो उसका इफेक्ट होगा। एफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट, जो मेरी मैनेजमेंट है वो कितनी एफिशिएंट है काम करने के, अगर अच्छी एफिशिएंसी है तो मेरी गुडविल पर पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा। लोकेशन, अगर फेवरेबल लोकेशन है, पर्टिकुलर मार्केट के अंदर ही मेरी ऑर्गेनाइजेशन है, मेरा फर्म है, तो उसके ऊपर पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा गुडविल के ऊपर। मार्केट कंडीशन कैसी है, तो अगर मोनोपोली है तो और ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा। असेस टू सप्लायर्स, अगर मेरी फर्म ऐसी जगह है जहाँ पे इजीली मटेरियल जो है सप्लाई कर दिया जाता है और इजीली सारा रॉ मटेरियल अवेलेबल हो जाता है तो उसके ऊपर एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा। अगर स्पेशल एडवांटेज, कोई और एडवांटेज मेरे को मिली जा रही है, कोई ऐसी एडवांटेज है या गवर्नमेंट का सपोर्ट मिल रहा है, तो उसका अगेन एक इंपॉर्टेंट एडवांटेज मेरी गुडविल पर पड़ेगा, पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये सब फैक्टर्स हैं जो कि इफेक्ट करते हैं गुडविल को। तो इसमें से जनरली क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। चलिए फिर भी अब बात आती है क्लासेस ऑफ गुडविल। तो क्लासेस ऑफ गुडविल ये क्वेश्चन आया हुआ है 2019 के अंदर। तो जब ये आया था ना क्वेश्चन, तो जब क्लासेस की बात की गई थी गुडविल की, तो इसको देख के जो बच्चे हैं वो मतलब कि इस तरह की गुडविल के इसके क्लासिफिकेशन अगर बात करें तो डॉग गुडविल, कैट गुडविल, जो पेट्स के नाम है ना उसके अकॉर्डिंग इस गुडविल की क्लासिफिकेशन की गई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक नया टॉपिक हम इसको ट्रीट करके चल सकते हैं। जनरली आपने जब इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा तो इस टॉपिक के बारे में आपने शायद नहीं पढ़ा होगा क्योंकि बुक्स में मैंशन नहीं होता। तो इसको स्पेशली मैंने इसके अंदर मैंशन किया है, होप आपको क्लियर होगा, हो जाएगा। चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम डॉग गुडविल की। अगर हम डॉग गुडविल की बात करें तो डॉग क्या है? एक एनिमल है। किस तरह का? That develop a fondness for its owner and not the place where he resides. तो जो कि अपने ओनर्स के रिगार्डिंग क्या दिखाता है? फॉन्डनेस दिखाता है, ठीक है, लॉयल रहता है अपने ओनर के रिगार्डिंग। जहां जहां उसका ओनर जाता है वो उसका पीछे पीछे उसका फॉलो करता है, ठीक है। आपने कभी डॉग को बिस्किट्स वगैरह दिए होंगे तो वो क्या होता है, अपने ओनर को भी फॉलो करे रखता है, जहां जहां उसका ओनर जाता है वो उसको फॉलो करे रखता है। तो ये जो गुडविल है ये भी कुछ इस तरह की है, ठीक है।
तो ये जो गुडविल है ये ओनर्स के ऊपर डिपेंड रहती है, ठीक है। अब मान लो कि मुकेश अंबानी रिलायंस का ओनर है, ठीक है, अगर कल को वो रिलायंस कंपनी को बेच दे और दूसरी कंपनी का ओनर बन जाए तो गुडविल जो है रिलायंस की खत्म होकर दूसरी कंपनी की बन जाएगी। तो कह सकते हैं कि जो गुडविल है वो ओनर्स के ऊपर डिपेंड करती है बजाय किसी कंपनी के और कंपनी के प्रोडक्ट्स के ब्रांड के, ठीक है। कंपनी से कोई लेना देना नहीं, मुझको ओनर से लेना देना है। तो इस गुडविल को कहते हैं डॉग गुडविल। जनरली इस गुडविल को अच्छा नहीं माना जाता, क्यों? क्योंकि ओनर के चेंज होने से गुडविल चेंज हो जाती है। The customer rely on the management and leadership of the company. They see value, value in the company because of the people chairing its position. तो कंपनी की वैल्यू लोग इसलिए समझते हैं क्योंकि जो उसको मैनेजमेंट है का पार्ट है, जो उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, जो उसके ओनर्स हैं, उनके regarding उसकी कंपनी की गुडविल बनती है, ठीक है। जैसे कि रिलायंस इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। उसके बाद हम बात करते हैं कैट गुडविल की। अब कैट गुडविल की बात की जाए तो सबसे बेस्ट गुडविल अगर आपसे पूछा जाए तो कौन सी होती है, तो वो कैट गुडविल होती है, ठीक है। आपको याद रखना है कि सबसे ये क्वेश्चन आया था which one of the following is the goodwill is the best goodwill, तो कैट गुडविल जो होती है वो हमारी बेस्ट गुडविल होती है। अगर हम कैट गुडविल की बात करें, cat goodwill customers are more loyal to a brand और the company name. अब इसके अपोजिट है, यहाँ पर जो कस्टमर है वो लॉयल है किस चीज़ के regarding, ब्रांड के regarding, कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं उनके regarding, कंपनी के नेम के regarding लॉयल है। The management and the leadership of the company doesn't concern them. वो कंपनी के ओनर के बारे में नहीं सोचते, वो कंपनी के प्रोडक्ट्स की ब्रांड की, जैसे एडिडास हो गया, ठीक है, नाइक हो गया, इन कंपनी के प्रोडक्ट्स ब्रांड से चलते हैं, ना कि उनके ओनर से चलते हैं। They are highly invested in the brand equity of the product and will hardly switch their preference. तो इस कंपनी की जो मेन खास बात, इस गुडविल की खास बात यह है कि ये ब्रांड से रिलेटेड रखती है, ठीक है। ओके, I hope आपको क्लियर। That's why ये जो कंपनी की जो गुडविल, इस गुडविल को बेस्ट गुडविल माना गया है। इसके बाद हम बात करते हैं रैट गुडविल। रैट गुडविल किस तरह की गुडविल होती है? देखो रैट एक ऐसा वो है एनिमल है जो कि जहाँ पे उसको खाना दिखेगा, जहाँ पे उसको चीज़ डाला वो वहीं पर चिपक जाएगा, ठीक है, वहीं पर भागेगा, जहाँ पे चीज़ दिखाई देगा वहीं पे वो भाग जाएगा। तो rat is a squirrel animal rushing over to whatever the next piece of cheese, it doesn't care who is putting out the cheese and where it is coming. एक चूहे को ये मतलब नहीं होता कि उसको चीज़ किसने डाला किसने नहीं डाला, उसको जहां उसको चीज़ दिखा वो वहीं चला जाएगा। Such customer do not play favourites either in management और the brand. ये कस्टमर क्या होते हैं, इस जो गुडविल वाले कस्टमर होते हैं ये क्या होते हैं, ना तो ब्रांड के ऊपर फोकस करते हैं ना मैनेजमेंट के ऊपर फोकस करते हैं। भाई मेरे को तो प्रोडक्ट से मतलब है, मेरे को जहां अवेलेबल हो जाएगा मैं वहीं से ही ले लूंगा, ठीक है। तो इस तरह की जो गुडविल होती है वो रेड गुडविल होती है। तो सबसे वीक गुडविल किसको कहते हैं, हम रेड गुडविल को कहते हैं, जो किसी काम की नहीं होती, वैल्यूलेस होती है ये गुडविल। तो इस गुडविल का कोई एडवांटेज नहीं होता हमें। ओके, इसके बाद हम बात करते हैं रैबिट गुडविल। अब रैबिट गुडविल कौन सी होती है? Rabbit, the rabbit customers will only pick a product if it is available in the acceptable radius, ठीक है। अब मान लो मुझे मैं कहीं बाहर गया हूँ, ठीक है, पहाड़ी एरिया में गया हूँ, मुझे क्या चाहिए, पेस्ट चाहिए, ठीक है, पेस्ट चाहिए। अब मैं क्या वहाँ पे अब कंपनी के ब्रांड को प्रेफरेंस थोड़ा ना करूँगा कि मुझे कोलगेट कंपनी की चाहिए, पेप्सोडेंट ही चाहिए। मुझे भाई इतने दूर गया हूँ तो मुझे बस अब ब्रश करना है तो मुझे पेस्ट चाहिए। अब वो कोई सी मर्जी अवेलेबल हो जाए। अब इस तरह की गुडविल क्या कहेंगे, इसको हम रैपिड गुडविल कहेंगे। मतलब कि पर्टिकुलर रेडियस के अंदर मेरे को जो सा प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाएगा वो मिल जाएगा, वही मेरे लिए काम का हो जाएगा। तो अगेन ये भी एक वैल्यूलेस गुडविल है, इसका भी किसी तरह का कोई काम नहीं है। ओके, तो ये थी रैपिड गुडविल। होप आपको क्लियर हो गया होगा। सो अब हम बात करते हैं admission in retirement of partners. So अगर इस टॉपिक में से बात की जाए तो इसमें से जो है आपको सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशियो के regarding प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। ओके, सो चलिए डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को। सो अगर बात करें एडमिशन ऑफ पार्टनर की, तो when a partner is admitted to the existing partnership firm then it is called admission of partner. जब एक पार्टनर को एडमिट कर लिया जाता है किसी एक फर्म के अंदर, तो उस एग्जिस्टिंग फर्म के अंदर, तो उसको हम कहेंगे admission of a partner. According to partnership act 1932, a person can be admitted into the partnership firm only with the consent of all the existing partner. तो सबसे मेन पॉइंट यहाँ पे ये कहता है कि अगर आ, हमको कोई पार्टनर को एडमिट करना है फर्म के अंदर, तो सबकी कंसेंट का होना जरूरी है, सबकी हाँ होनी चाहिए, तभी नया पार्टनर जो है एडमिट हो सकता है फर्म के अंदर। तो जब पार्टनर एडमिट होता है तब कौन कौन सी एडजस्टमेंट हम करते हैं अपने अपने अकाउंट्स के अंदर। तो सबसे पहले हम प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के अंदर एडजस्टमेंट करते हैं, क्योंकि पहले दो पार्टनर के बीच में होती है, फिर तीन या चार पार्टनर जो भी बन जाते हैं उनके बीच में शेयर होता है प्रॉफिट। गुडविल के अंदर एडजस्टमेंट करते हैं, जो नया पार्टनर आता है वो गुडविल को लेके आता है, जितना अमाउंट गुडविल का बनता है। हम अपने असेट्स को रिवैल्यू करते हैं, दोबारा से उनकी वैल्यूएशन करते हैं जब पार्टनर एडमिट होता है। हम क्या करते हैं, जो भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट और जो रिजर्व होते हैं वो ओल्ड पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं ओल्ड रेशियो के अंदर। हम पार्टनर्स कैपिटल को रीएडजस्ट करते हैं जब नया पार्टनर एडमिट हो जाता है। तो अब हम बात कर रहे हैं अगर सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग रेशियो की, तो अगर सेक्रीफाइसिंग रेशियो हम कैसे कैलकुलेट करते हैं, बहुत सिंपल है। एग्जिस्टिंग रेशियो जो ओल्ड रेशियो थी माइनस न्यू रेशियो, उसमें से न्यू रेशियो को माइनस कर देंगे तो हमारी जो है सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ जाएगी। तो यहाँ पे एक जनरली एक नॉर्मल सा प्रैक्टिकल है जिसमें हमारे पास ओल्ड रेशियो दे रखी है, नया पार्टनर एडमिट हुआ वन बाई सिक्स शेयर के लिए, जिसमें से वो वन बाई एट जो है नया से लेता है, one by twenty four she acquires his share, जिसमें से वन बाई एट जो है नया से और वन बाई ट्वेंटी फोर जो है प्रतीक से जो है शेयर लेता है। तो हमको न्यू प्रॉफिट रेशियो कैलकुलेट करनी है। तो जितना भी शेयर है न्यू शेयर का वन बाई एट किससे ले लेते हैं, नया से, नया के शेयर में से माइनस कर देंगे, प्रतीक का जितना शेयर है उसके शेयर में से माइनस कर देंगे, और जो उसका नया शेयर बना वो फोर बाई ट्वेंटी फोर बना, निशा का जो शेयर बना one one four by twenty four बना, तो हमारी न्यू प्रॉफिट रेशियो कैलकुलेट हो गई। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, जस्ट इसी तरह के आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो आएगा आपका एग्जाम में। ओके, सो चलिए अब बात करते हैं रिटायरमेंट की।
So when a partner leave the firm voluntary और due to the any other reason retiring partner is entitled to get the following. तो रिटायरमेंट क्या होता है? जब पार्टनर किसी भी रीजन के कारण जो है फर्म को छोड़ के चला जाता है, ओके, उसको हम कहेंगे रिटायरमेंट। अब जब पार्टनर जाता है तो उसको क्या क्या मिलता है? तो गुडविल, जब वो आया था तो गुडविल लेके आया था, जब जाएगा तो गुडविल को, गुडविल का जो अमाउंट है वो लेके जाएगा जो उसके हिस्से का बनता है। शेयर इन रिजर्व्स, जितने भी रिजर्व में उसका शेयर है वो लेके जाएगा। Share in revaluation of assets and liability, जब हम जाता है तो तभी भी हम रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हैं और जो रिवैल्यूएशन अकाउंट में जितना भी प्रॉफिट का शेयर उसका बनता है वो उसको हम देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम अगर गेनिंग रेशियो की बात करें तो हम new ratio minus old ratio निकालते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि जब वो जा रहा होता है, जितने भी रिजर्व होते हैं, जितने भी जनरल रिजर्व हैं, रिजर्व फंड है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का अगर कोई क्रेडिट बैलेंस है तो वो डिस्ट्रीब्यूट होता है सारे के सारे पार्टनर्स के बीच में, ठीक है, ताकि हम उसका, उसका जो प्रॉफिट बनता है वो उसको दे सकें। ओल्ड रेशियो के अंदर हम इसको कैलकुलेट करेंगे। उसके बाद अगर हम बात करें जितना फॉर डिस्ट्रीब्यूटिंग एक्यूमुलेटेड लॉसेज, अगर लॉस होता है तब उसको देके जाना पड़ेगा, ठीक है, तब क्या हो जाएगा, उनके करंट अकाउंट डेबिट हो जाएंगे। इन केस अगर for distributing surplus of specific fund, अगर कोई फंड है, चाहे वर्कमैन कंपेंसेशन फंड बनाया हो हमने, चाहे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड है, उसको भी हम क्या कर देते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं in old partners in old ratio. तो आपको किस रेशियो के अंदर डिस्ट्रीब्यूट होगा ये भी आपको याद रखना है, ओल्ड रेशियो के अंदर हम उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो ये था रिटायरमेंट और एडमिशन का कंसेप्ट। अब हम बात करते हैं डिसोल्यूशन और इंसॉल्वेंसी के कंसेप्ट के बारे में। तो ये भी जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो सबसे पहले मीनिंग डिस्कस कर लेते हैं। The firm close its business then the assets of the firm are sold and liabilities are paid off. अगर फर्म क्या करती है, अपने बिजनेस को किसी भी कारणवश वो बंद कर देती है तो उसके जो असेट्स हैं उसको क्या कर दिया जाता है, सोल्ड कर दिया जाता है, और लाइबिलिटीज जितनी भी बनती है उसको क्या कर देता है, पेड ऑफ कर दिया जाता है। कहाँ से, जो हमारे एसेट्स का जो बैलेंस आया, जब हमने बेचने के बाद जो एसेट्स से हमें पैसे मिले, उससे हम अपनी लाइबिलिटीज को पेड ऑफ कर देते हैं, और जो बच जाता है बैलेंस उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं between the partners. Section 39 of the Indian Partnership Act provide that the dissolution of a partnership between all the partners of a firm is called dissolution of a firm. ठीक है, तो ये किसमें डिफाइन किया गया, सेक्शन 39। तो सेक्शन भी कई बार इंपॉर्टेंट होते हैं, पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखना आपको। अब हम बात करते हैं dissolution of partnership may be effected in the following ways. तो अब जो पार्टनरशिप की डिसोल्यूशन हो रही है वो दो कारण, एक तो हो सकता है कंपलसरी डिसोल्यूशन जो कोर्ट के थ्रू करी जाती है, एक होता है डिसोल्यूशन बाय कोर्ट। ओके, एक कोर्ट के थ्रू इंटरवेंशन जिसमें कोर्ट की इंटरवेंशन होती है बीच में, कोर्ट जो है ऑर्डर देता है कि डिसॉल्व करने के लिए। दूसरा है डिसोल्यूशन बाय कोर्ट, सॉरी एक डिसोल्यूशन कोर्ट के थ्रू, एक विदाउट इंटरवेंशन ऑफ कोर्ट। एक तो हम वॉलंटरी, हमने डिसाइड करा कि हम 5 साल के लिए हम पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं, ठीक है, 5 साल बाद हम उसको खुद ही डिसॉल्व कर देंगे, ये होता है वॉलंटरी, हम खुद से कुछ कर रहे हैं। दूसरी बात, एक इंटरवेंशन आ जाती है कोर्ट की, कि कोर्ट का ऑर्डर आया, मान लो हम इलीगल बिजनेस कर रहे थे जिसके अंदर किसी ने हमारे खिलाफ केस कर दिया, अब कोर्ट ने कहा कि आप अपने बिजनेस को बंद करो, तो इसको कहते हैं इंटरवेंशन बाय कोर्ट। कोर्ट के आदेश आने के बाद हमने पार्टनरशिप को खत्म कर दिया।
अब dissolution with the without the intervention of court, तो ऐसे कौन-कौन से केसेस हैं जिसके अंदर हम पार्टनरशिप को डिसॉल्व कर रहे हैं without the intervention of court. So by agreement, हमने खुद से एग्रीमेंट कर लिया, हम मान लो हमारा मन नहीं है बिजनेस चलाने का, हमने एग्रीमेंट करा कि हम अपने बिजनेस को क्लोज डाउन कर देते हैं, तो वो बाय एग्रीमेंट। कंपल्सरी डिसोल्यूशन, अगर मान लो हमने पहले से ही डिसाइड कर रखा था कि हम इतने टाइम पीरियड बाद जो है अपनी फर्म को बंद कर देंगे, 5 साल तक चलाएंगे उसके बाद बंद कर देंगे, या कोई पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव के लिए हम पार्टनरशिप डिसाइड करी थी, तो उसके कंप्लीट होने के बाद भी हम क्या कर देंगे, डिसॉल्व कर देंगे। Dissolution on the happening of contingency event, मान लो कोई ऐसा इवेंट हो गया, मान लो हम जो है अपनी जो पार्टनरशिप फर्म है वो हम टोबैको प्रोडक्ट के ऊपर हम चला रहे थे, ठीक है, हमारी फर्म जो है जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करती थी वो था टोबैको, टोबैको से रिलेटेड था, ठीक है। अब गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि अब टोबैको जो है बैन कर दिया, तो अब हमारा क्या काम रह गया बताओ, अब तो हम अपने फर्म डिसॉल्व करनी पड़ेगी। तो on the happening of contingent event, मतलब अनसर्टेन इवेंट होने के कारण भी हम अपनी फर्म को डिसॉल्व कर देते हैं। डिसोल्यूशन बाय नोटिस, तो नोटिस देने के बाद भी हम क्या कर सकते हैं, डिसॉल्व। आपस में ही हमने एक दूसरे को नोटिस दे दिया कि अब हम क्या कर रहे हैं, डिसॉल्व, मैं अब सहमत नहीं हूँ, अब हम फर्म को डिसॉल्व कर देना चाहिए, तो इससे भी हम क्या कर सकते हैं, अपनी फर्म को डिसॉल्व कर सकते हैं। डिसोल्यूशन बाय कोर्ट, अगर कोर्ट का ऑर्डर आता है, कोर्ट किन कारणों में कह सकता है कि फर्म को डिसॉल्व करो। Incapacity of partner, partner by insolvent हो चुका, मतलब पार्टनर की इनकैपेसिटी है, मेंटल, मेंटली जो है स्टेबल नहीं रही है पार्टनर, ठीक है, डिसीजन लेने की कैपेसिटी नहीं रही, तो इसको इनकैपेसिटी कहते हैं। मिसकंडक्ट ऑफ पार्टनर, किसी पार्टनर्स ने मिसकंडक्ट कर दिया तो उस केस में भी कोर्ट कह सकता है। Contract constant breach of agreement by partner, partner ने एग्रीमेंट ब्रीच कर दिया मतलब तोड़ दिया, कोई एग्रीमेंट हुआ था पार्टनर्स के बीच में, उस पार्टनर्स ने एग्रीमेंट्स को ही तोड़ दिया, तो इसमें कोर्ट दखल दे सकता है। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट, अब अपने इंटरेस्ट को ट्रांसफर कर दिया किसी दूसरे पर्सन के ऊपर, ठीक है, तो उस टाइम पे भी कोर्ट क्या कर सकता है, एग्री ऑर्डर दे सकता है डिसॉल्व करने के लिए। कंटिन्यू लॉसेस, आप कंटिन्यू लॉसेस जो है एक फर्म है कंटिन्यू लॉसेस बियर करे जा रही है, तो उस टाइम पे भी क्या सकता है, कह सकता है कोर्ट कह सकती है, मान लो क्रेडिटर्स का पैसा ले लेके उधार बाजार से उधार उठा उठा के जो है फर्म ऑलरेडी लॉसेस बियर करे जा रही है, तो उस टाइम पे भी जो है कोर्ट ऑर्डर कर सकता है कि डिसॉल्व करने के लिए। जस्ट एंड इक्विटेबल, जब कोर्ट को लगता है कि हाँ अब इस टाइम फर्म को बंद हो जाना चाहिए, डिसॉल्व कर देना चाहिए, वरना और ज़्यादा जो है इससे नुकसान हो सकता है, तो उस टाइम पे भी कोर्ट ऑर्डर दे सकता है किस चीज़ के लिए, डिसॉल्व करने के लिए। होप आपको जस्ट क्या करना है, इनको याद रखना है, कई बार भी क्वेश्चन आ सकता है which of the following circumstances through which company, sorry firm can be dissolved by the court. अब बात करते हैं रियलाइजेशन अकाउंट। तो रियलाइजेशन अकाउंट भी एक इंपॉर्टेंट है, ये डिसोल्यूशन के केस में बनता है। आपको एक चीज़ तो याद रखनी है कि एडमिशन और रिवैल्यूएशन के टाइम पे हमारा, सॉरी एडमिशन और रिटायरमेंट के टाइम पे जो है रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाया जाता है, जबकि डिसोल्यूशन के टाइम पे जो है रियलाइजेशन अकाउंट बनाया जाता है। अब बात करते हैं रियलाइजेशन अकाउंट की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है। रियलाइजेशन अकाउंट कौन सा अकाउंट है, ये नॉमिनल नेचर का अकाउंट है, debit all the expenses and credit all the income.
Prepared at the time of dissolution of firm. तो इसको कब प्रिपेयर किया जाता है? जब हमारी फर्म डिसॉल्व हो जाती है तब प्रिपेयर किया जाता है। In case of admission retirement revaluation account is prepared, जबकि एडमिशन और रिटायरमेंट के टाइम पे जो है रिवैल्यूएशन अकाउंट प्रिपेयर किया जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब बात करते हैं कॉर्पोरेट ACCOUNTING के बारे में, issue forfeiture and reissue of shares. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कॉर्पोरेट ACCOUNTING में इशू फॉरफीचर का। चलिए अब बात करते हैं इशू ऑफ शेयर्स के बारे में। Issue of shares is the process in which company allot new shares to the shareholders. Issue of shares क्या है? देखो, हम अपनी कंपनी के शेयर्स को इशू कर रहे हैं, ठीक है, किसको? पब्लिक को। The company follow the prescribed rules by Companies Act 2013 by issue the share of share shares. जब कंपनी शेयर्स इशू कर रही है ना तो उसको कौन से रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं जो कि कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं। तो इसके अकॉर्डिंग क्या है कि इसके अकॉर्डिंग यह है कि कम से कम 90% सब्सक्रिप्शन तो होना चाहिए। अगर आप 1 लाख के शेयर इशू कर रहे हो तो कम से कम 90,000 रुपये तो आपको रिसीव हो जाने चाहिए, तब जाके आप, अ, फाइनली अलॉट कर सकते हो शेयर्स किसको, पब्लिक को। Shares issue are to be made fully paid in 12 months if the size of the issue is up to 500 crore. तो जो इशू कर रहे हैं वो कम से कम 12 महीने में हो जाने चाहिए पूरे, अगर जो साइज है 500 करोड़ तक का है। तो ये चीज़ भी आपको क्या करनी है, याद रखनी है। अब बात करते हैं फॉरफीचर ऑफ शेयर्स। देखो, इसका आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही देखने को मिलेगा इशू ऑफ फॉरफीचर में से। अगर आप लास्ट 10 ईयर्स को एनालाइज कर रहे हो तो आपने देख लिया होगा कि इसमें से प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं देखने को मिलता है। ये जो प्रैक्टिकल यूनिट है जनरली हम इसको कंसीडर करके चल सकते हैं। तो इशू, फॉरफीचर, एडमिशन, रिटायरमेंट, तो यहाँ से आपको दो क्वेश्चन जो है देखने को मिल सकते हैं। Okay, So when share are allotted to an applicant, he and the company enter into a contract automatically. Then, then such an applicant is bound to pay the allotment money. देखो, जब अब हमने शेयर्स इशू कर दिए, जब हम शेयर इशू करते हैं तो सारा का सारा जो पैसा है एप्लीकेंट को एक साथ नहीं देना पड़ता, उसको कॉल्स पर पैसा देना पड़ता है। पहले एप्लीकेशन का मनी देगा, उसके बाद वो अलॉटमेंट की देगा, फिर कॉल्स की देगा। तो अब कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे हो जाते हैं कि वो आगे का पैसा नहीं दे पाता, ठीक है, मान लो वो अलॉटमेंट का पैसा नहीं दे पाया, या मान लो वो final call, first and final call नहीं पे कर पाया, तो उसके जो कॉल्स हैं वो क्या हो जाते हैं, जब्त हो जाती हैं। तो उसके जो शेयर हैं वो जब्त कर लिए जाते हैं कंपनी के थ्रू, उसको हम कहते हैं forfeiture of share. Forfeiture का मतलब ही जब्त होता है कि जब्त कर लिए गए हैं, ठीक है। अब इस सिचुएशन में क्या होता है, but if the share holder pay fails to pay, तो उसको क्या कहते हैं, फॉरफीचर। फॉरफीचर कह देते हैं उसको। अब forfeiture essentially means cancellation, तो फॉरफीचर का मतलब होता है cancellation. Okay, the share holder, the notice must provide the share holder a minimum of 14 days. तो एक चीज आपको इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये याद रखनी है, अगर कोई कंपनी फॉरफीचर कर रही है, किसी के शेयर को फॉरफिट कर रही है, तो कम से कम 14 दिनों का नोटिस जो है प्रोवाइड करना पड़ेगा किसको, एप्लीकेंट्स को, regarding the forfeiture. Okay, तो यहाँ पे जो मेन पॉइंट था वो यही था कि 14 डेज का नोटिस जरूरी है आपको शेयर्स फॉरफिट करने के लिए। अब ACCOUNTING ट्रीटमेंट क्या होगा, तो जितने भी शेयर फॉरफिट किया जाता है उसके बाद सबसे शेयर कैपिटल अकाउंट तो हमारा डेबिट हो जाएगा, ठीक है। Unpaid call account credit with the portion of the amount called up but unpaid. तो जो अनपेड कॉल अकाउंट है उसको हम क्या, सो हम क्या करेंगे, जो भी हमारा अमाउंट है, मान लो अगर उसने कितना रुपये, मान लो दस रुपये का शेयर था, ठीक है, उसने पाँच रुपये पे कर दिए अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल के, फाइनल कॉल नहीं पे करी, तो फाइनल कॉल जो नहीं पे करी उसने, ठीक है, वो तो हो गया हमारा क्रेडिट, अनपेड अमाउंट से क्या कर देंगे उसको क्रेडिट, ठीक है। उसके बाद जो उसने पे कर दिया वो होता है फायदा, वो हमारे कंपनी के फॉरफीचर अकाउंट में चला जाएगा, ठीक है। तो उसने फाइव रुपीज़ पे करे, वो हमारे फॉरफीचर अकाउंट में आ जाएंगे, और जो फाइव फीचर फाइव रुपीज़ नहीं पे किए वो हमारे क्या है अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल, उसके अमाउंट से हम उसको मेंशन कर देंगे। तो अगर हम एंट्री की बात करें तो क्या होगी, जैसे share capital account debit to share allotment to share forfeiture. तो शेयर फॉरफीचर में हम उस अमाउंट को रिकॉर्ड करेंगे जो अमाउंट उसने पे कर दिया है, ठीक है, और कंपनी ने क्या कर लिया, जब्त कर लिया है। और शेयर अलॉटमेंट जो भी शेयर ऊपर आएगा अलॉटमेंट फर्स्ट कॉल, उसमें हम वो अमाउंट को लिखेंगे जो उसने पेड नहीं करा है, ठीक है। तो शेयर फॉरफीचर हम कह सकते हैं कि जो उस अमाउंट में वो पैसा है जो कि कंपनी के लिए बेनिफिट है, ओके, जिसको कंपनी रीइश्यू कर सकती है आगे। होप आपको क्लियर हो गया होगा। जनरली एक प्रैक्टिकल टॉपिक है तो इसको थ्योरेटिकल वे में समझाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। होप आपको फिर भी क्लियर हो गया होगा। चलिए मूव करते हैं। तो मेन पॉइंट regarding forfeiture, तो फॉरफीचर के जो मेन पॉइंट्स हैं वो कौन कौन से हैं। If the company maintains a call in arrear account, then the account will be credited with the unpaid portion of the amount instead of share allotment or share call account. तो अगर कंपनी क्या कर रही है, कॉल इन एरियर्स अकाउंट को मेंटेन कर रही है, then the account will be credited with the unpaid portion of the amount. तो वो जो अमाउंट हमारा क्रेडिट होगा वो अनपेड पोर्शन, जितना हमने पेड नहीं हुआ, जितना पेड नहीं करा उन्होंने, उससे जो है हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे, बजाय शेयर अलॉटमेंट अकाउंट और शेयर कॉल अकाउंट के। The balance in the share forfeiture account is shown under the share capital on the liability side of the balance sheet. The amount will remain. और जो हमारा शेयर फॉरफीचर अकाउंट का जो बैलेंस होगा वो हमारा कहाँ शो किया जाएगा, वो हमारा लाइबिलिटी साइड में शो किया जाएगा एज ए शेयर कैपिटल। और वो तब तक शो किया जाएगा जब तक उनको हम क्या कर देंगे, उन शेयर्स को रीइश्यू नहीं कर देंगे। जो जब्त किए हुए शेयर्स हैं उनको रीइश्यू नहीं कर जाएंगे तब तक जो है वो शेयर कैपिटल में शो किया जाएगा। तो असर्शन रीजन में स्पेशल क्वेश्चन बन के आ सकता है। Okay, if there any balance left in the share forfeiture account, तो अगर फिर भी हमारा कोई बैलेंस लेफ्ट हो जाता है शेयर फॉरफीचर अकाउंट के अंदर, तो वो हमारे लिए क्या होगा, प्रॉफिट होगा। वो हमारा क्या होगा, प्रॉफिट होगा, और उसको हम कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, कैपिटल रिजर्व के अंदर ट्रांसफर कर देंगे। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। थ्योरेटिकल पार्ट है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है इसको अंडरस्टैंड करना, बट फिर भी मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको समझ आ जाए। होप कि आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कहीं दिक्कत रहती है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना।
आने वाली उसको और ज़्यादा मैं आपको क्लियर करके बता दूंगा स्पेशल वीडियो के अंदर। ओके, इसके बाद हम बात करते हैं लिक्विडेशन ऑफ कंपनीज। तो कंपनीज का लिक्विडेशन जब किया जाता है लिक्विडेटर के थ्रू, तो उस टाइम पे भी कुछ ट्रांजैक्शंस की जाती हैं, तो उनके बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन कई बार यहाँ से आ जाता है कि which one of the following is a preferential, इसमें पूछा जाता है कि प्रेफरेंस किसको दी जाती है। जनरली इसी तरह का क्वेश्चन देखने को मिला है, मैं आपको बता दूंगा आगे। चलिए डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को। So liquidation और the winding up of a company means the termination of the legal existence of a company. तो लिक्विडेशन का मतलब क्या होता है कि कंपनी की लीगल एग्जिस्टेंस, ठीक है, उसको खत्म कर देना। It is defined as the Company Act 1956, the process whereby its life is ended and its property is administered by for the benefit of its creditors and its member. तो कंपनीज एक्ट 1956 में डिफाइन किया गया है कि लिक्विडेशन एक ऐसा प्रोसेस है जहां पे कंपनी की लाइफ का क्या हो जाता है, एंड हो जाता है। वैसे कहते हैं कि कंपनी की लाइफ का एंड नहीं होता, क्योंकि जो उसके प्रमोटर्स हैं वो, जो सॉरी, जो शेयर होल्डर्स हैं वो आते जाते रहते हैं, इसलिए कंपनी जो है एग्जिस्टेंस में रहती है। लेकिन कंपनी का भी एक पर्टिकुलर एग्जिट पॉइंट है, ठीक है, और उसको पर्टिकुलर एक मेथड के थ्रू ही उसको क्या किया जाता है, वाइंड अप किया जाता है। वो मेथड कौन कौन से हैं उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। एक होता है कंपल्सरी वाइंडिंग अप, एक होता है वॉलेंट्री वाइंडिंग अप। ओके, कौन सा है? एक कंपल्सरी वाइंडिंग अप, एक वॉलेंट्री वाइंडिंग अप। तो ये उस तरह के हो गए जैसे हमने पार्टनरशिप में डिस्कस किया था कि हम ऑर्डर लॉ के थ्रू, कोर्ट ने ऑर्डर दिया उसके थ्रू वाइंड अप कर दिया, या फिर हमने खुद वॉलेंट्री वाइंड अप कर दिया, पार्टनरशिप को डिसॉल्व कर दिया। ओके, अब कंपल्सरी वाइंडिंग अप क्या है? कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया, भाई आप आपका टाइम समाप्त हो गया, या कोई हम ऐसा काम कर रहे थे, कंपनी इलीगल थी, इस करके कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया कंपनी को बंद करने के लिए। दूसरा वॉलेंट्री वाइंडिंग अप, हमने खुद से जो मेंबर्स थे उन्होंने सोचा कि अब चलो बहुत हो गया, अब कंपनी को बंद करते हैं, तो ये भी कुछ हो सकते हैं, ठीक है। अब cases of compulsory winding up, तो कंपल्सरी वाइंडिंग अप के कौन कौन से केसेस होते हैं देख लेते हैं। If the company doesn't commence its business within one year from the date of its incorporation, तो मान लो कि हमने कंपनी इस्टेब्लिश करी, प्रोमोटर्स ने इस्टेब्लिश करी, लेकिन इस्टेब्लिश करने के एक साल तक अगर उन्होंने कंपनी को स्टार्ट नहीं किया तो कंपनी क्या हो जाएगी, wind wind up wind up हो जाएगी। Okay, if a company is unable to pay its dept, company के ऊपर कर्जा बहुत ज़्यादा हो गया, अब कंपनी इस काबिल नहीं है कि वो उन डेप्ट्स को पे कर पाए, तो कंपनी को क्या कर दिया जाएगा, compulsory winding up, court order दे देगा कि कंपनी को आप बंद कर दो। If the number of member fall below seven in case of public company and two in case of private company, तो आपको पता है कि प्राइवेट कंपनी में कम से कम 200, प्राइवेट कंपनी के मैक्सिमम 200 मेंबर्स होने चाहिए और कम से कम दो मेंबर होने जरूरी हैं। तो अगर इससे भी कम मेंबर हो जाते हैं और वो छः महीने तक कंपनी काम करती है, तो उस टाइम पे जो है कंपनी को जो है कंपल्सरी वाइंडिंग अप करना पड़ जाएगा on the order of court.
Cases of voluntary winding up. अब तो वॉलंटरी वाइंडिंग अप के कौन कौन से केसेस होते हैं? If the duration fixed by the article is completed, अगर मान लो कि हमने कंपनी स्टार्ट करने से पहले जो है उन्होंने कोई कॉन्ट्रैक्ट किया था कि हम जो है पाँच साल तक, छः साल तक या कोई एक ऑब्जेक्टिव के लिए कंपनी को स्टैब्लिश कर रहे हैं, अगर वो ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाता है तो हम कंपनी को क्या कर देंगे, वाइंडिंग अप कर देंगे। If the company passes special resolution, अगर जितने भी उनके शेयर होल्डर्स हैं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं, उन्होंने स्पेशल रेजोल्यूशन पास कर दिया है। स्पेशल रेजोल्यूशन मतलब कि 75% से ज़्यादा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की हाँ है कि कंपनी को डिजोल्व कर देना चाहिए, तो उस केस में भी हम कंपनी को क्या कर देंगे, वाइंड अप कर देंगे by the supervision of the court. और कोर्ट के ऑर्डर के अकॉर्डिंग भी हम कंपनी को क्या कर सकते हैं, मतलब कि कोर्ट के अंदर जाकर हम क्या कर सकते हैं, अपील लगाने के बाद भी कंपनी को क्या कर सकते हैं, वाइंडिंग अप कर सकते हैं। तो ये कुछ केसेस हैं जिसके अंदर हम वॉलंटरी वाइंडिंग अप कर सकते हैं। अब sequence of receiver creditors in case of liquidation, अगर मान लो कि कंपनी लिक्विडेट होती है तो हम मेरी क्या सीक्वेंस होगी, तो सबसे पहले पैसे किसको दिए जाएंगे, तो इसके भी एक पर्टिकुलर सीक्वेंस है। इसी चीज के regarding जो है कई बार क्वेश्चन देखने को मिला है हमको एग्जाम के अंदर। तो वो सीक्वेंस क्या होगी, देखो सबसे पहले आपको क्या है, जितने भी लिक्विडेशन के एक्सपेंसेस हैं वो बियर करने पड़ेंगे। मैं आपको बता देता हूं, जितने भी लिक्विडेशन के एक्सपेंसेस हैं आपको वो बियर करने पड़ेंगे। उसके बाद क्या है, जो लिक्विडेटर की रेम्यूनरेशन है वो आपको देनी पड़ेगी। उसके बाद आपके सिक्योर्ड क्रेडिटर्स, जितने भी आपके सिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं उनको पे करना पड़ेगा। उसके बाद आपको अनसिक्योर्ड क्रेडिटर्स अगर कोई बचे हैं वो देने पड़ेंगे। उसके बाद आपके प्रेफरेंस शेयर होल्डर हैं अगर कोई, उसको पे करना पड़ेगा। फिर बचता है अगर आपके इक्विटी शेयर होल्डर जो हैं उनको पे, जो बचा हुआ अमाउंट है वो आपको उनको देना पड़ेगा। तो ये कुछ प्रेफरेंस है जो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। तो जनरली क्वेश्चन जो है इसी चीज़ के regarding आ जाता है कि सबसे पहले हम किसको अमाउंट पे करेंगे, या हम सीक्वेंस में लगाओ कैसे कैसे हम किसको अमाउंट पे कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ओके, उसके बाद हम बात करते हैं amalgamation and reconstruction of company. Again एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो, कई बार इस टॉपिक में से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। सो, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, चलिए डिस्कस करते हैं इसके बारे में। सो, बात करें अमलगमेशन की। So amalgamation is defined as the combination of one or more companies into new entity. कि जब हम क्या करते हैं, एक या एक से ज़्यादा कंपनी को फॉर्म करने के बाद एक नई एंटिटी बना देते हैं, एक नई कंपनी फॉर्म कर देते हैं, उसको हम कहते हैं amalgamation. So two or more companies join to form a new company, absorption और blending of one by the other. तो हम क्या करते हैं, देखो अमलगमेशन के अंदर क्या होता है कि जनरली क्या होता है, जब कोई छोटी छोटी कंपनी मिलके एक बड़ी कंपनी बना लेती है उसको हम कह देते हैं अमलगमेशन, जिसमें हम कह सकते हैं दो या दो से ज़्यादा कंपनी मिलके एक कंपनी फॉर्म कर लेती हैं। उनका मोटिव कुछ भी हो सकता है, ठीक है। Thereby amalgamation include absorption. तो एक चीज आपको याद रखनी है कि अमलगमेशन इंक्लूड्स एब्जॉर्प्शन, ठीक है। एब्जॉर्प्शन का मतलब है कि एक कंपनी ए है, ठीक है, एक कंपनी बी है, तो बी कंपनी ने ए कंपनी को कैप्चर कर लिया, अपने अंडर ले लिया, उसको हम कहेंगे क्या, एब्जॉर्प्शन। तो एब्जॉर्प्शन जो है वो अमलगमेशन का पार्ट है। तो असर्शन रीजनिंग में स्पेशली पूछा जा सकता है कि अमलगमेशन असर्शन बता सकता है कि amalgamation include absorption, yes this is true.
ओके, मेजर डिफरेंस क्या है अमलगमेशन, एब्जॉर्प्शन और एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन के बीच में? तो कई बार क्वेश्चन इसका भी देखने को मिल जाता है। अमलगमेशन का मतलब है कि existing company A and B are wound up and new company C is form to take over the business of A and B. तो दो कंपनी थी ए एंड बी, वो क्या होगी, वाउंड अप हो गई। वाइंडिंग अप करने के बाद हमने उन कंपनीज को न्यू कंपनी में फॉर्म कर दिया, किसमें, सी में। उन दोनों को कैप्चर करने के बाद सी कंपनी नई एंटिटी फॉर्म हुई, उसको हम कहते हैं अमलगमेशन। तो इसमें जरूरी है कि दो कंपनीज का वाउंड अप होना जरूरी है, उसके बाद ही थर्ड कंपनी बनेगी, उसको हम कहेंगे अमलगमेशन। एब्जॉर्प्शन में क्या होता है, एक एग्जिस्टिंग कंपनी है ए, लार्ज कंपनी है, जो कि एक स्मॉल कंपनी बी को टेक ओवर कर लेती है, उसको हम कहेंगे क्या, एब्जॉर्प्शन कंपनी। तो इसका कंसेप्ट ये है कि इसमें दोनों की दोनों कंपनी जो है एग्जिस्टिंग होनी चाहिए एब्जॉर्प्शन के केस में। थर्ड कंपनी है, थर्ड है एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन में क्या होता है, a new company X is form to take over the business of an existing company Y which is wound up. तो एक नई कंपनी फॉर्म की जाती है। देखो इसमें भी क्या है, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन में भी नई कंपनी फॉर्म की जा रही है और अमलगमेशन में भी नई कंपनी रिफॉर्म की जाती है। लेकिन एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन में क्या होता है कि एक कंपनी है, मान लो उसकी हालत खराब हुई पड़ी है, ठीक है, उसकी जो गुडविल है बिल्कुल ही खराब हो चुकी है, उसी कंपनी को मैं रिकंस्ट्रक्ट करके एक नई कंपनी बना दूंगा। हालांकि कंपनी वही होगी, उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वही होंगे, लेकिन एक नया नाम दे दूंगा, उसको मैं कहूंगा एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। ठीक है, कंपनी वही रहनी है, उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वही रहने हैं, लेकिन एक पब्लिक के आगे एक नई इमेज लाने के लिए उसको मैं कर क्या कर दिया, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्ट कर दिया, इसको कहते हैं हम एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। तो आपको तीनों का डिफरेंस जो है आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। सो, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। अब बात आती है टाइप ऑफ एमलगमेशन। एमलगमेशन के कितने टाइप्स होते हैं? दो टाइप्स होते हैं, amalgamation in the nature of merger and amalgamation in the nature of purchase. अगर हम बात करें amalgamation in the nature of merger, all assets and liabilities of the transferor company becomes that of transfer company. तो जितनी भी लाइबिलिटीज हैं ट्रांसफरर कंपनी की, जो ट्रांसफर कंपनी का है जिसको कैप्चर किया जा रहा है, वो ट्रांसफर की जाती है किसके पास? ट्रांसफरी कंपनी के पास। The business of the transferor company is intended to be carried on after the amalgamation. जो बिजनेस है, ये कंडीशन है देखो इसकी amalgamation in the nature of merger में, कि जो बिजनेस है ट्रांसफरर कंपनी का, जिसको कैप्चर किया जा रहा है किसके थ्रू, ट्रांसफर, किस कौन कैप्चर कर रहा है, ट्रांसफरी कंपनी, उसका बिजनेस चलता रहेगा after the amalgamation. There is no adjustment intended to be made to the book values. तो बुक वैल्यूज में किसी भी तरह की कोई एडजस्टमेंट नहीं की जाएगी। If the shareholder of the vendor company holding at least 90% of the face value of the equity share become the shareholder of the vendee company. तो द जो शेयर होल्डर है किसके, ट्रांसफरर कंपनी के, 90% जिसके पास फेस वैल्यू के शेयर्स हैं, वो क्या होने चाहिए, ट्रांसफरी कंपनी के मेंबर्स बन जाने चाहिए। ये कंडीशन है।
अब बात करें amalgamation in the nature of purchase, तो this method is consider when the condition for the amalgamation in the nature of merger are not satisfied. तो ये मेथड तब एक्सेप्ट किया जाता है जबकि हमारा अमलगमेशन जो है नेचर ऑफ मर्जर में सेटिस्फाइड नहीं होता। Through this method, one company is acquired by another and thereby the shareholder of the company which is acquired normally do not continue to have proportionate share in the equity of the combined company. तो one method is acquired by another and thereby the shareholder of the company which is acquired normally do not continue to have proportionate share in the equity of the combined company. तो क्या होता है कि मान लो एक कंपनी है, ठीक है, उसको एक्वायर किया जा रहा है दूसरी कंपनी के थ्रू, लेकिन जो शेयर होल्डर हैं वो उस चीज पर सहमत नहीं मना रहे, तो उस टाइम पर क्या करते हैं, वो कौन सा मेथड अडॉप्ट करते हैं, वो अडॉप्ट करते हैं amalgamation in the nature of purchase, जिसके अंदर जो है कंपनी, जो नई कंपनी है वो उसके शेयर्स को क्या कर लेती है, परचेज कर लेती है, ठीक है। तो ये मेथड उस टाइम पर अडॉप्ट किया जाता है। अब बात करते हैं होल्डिंग कंपनी अकाउंट। तो होल्डिंग कंपनी अकाउंट एक अगेन एक इंपॉर्टेंट, सो चलिए फ्रेंड्स अब डिस्कस करते हैं होल्डिंग कंपनी अकाउंट्स टॉपिक के बारे में। चलिए सो सबसे पहले बात करते हैं होल्डिंग कंपनी कौन सी होती है। So a holding company is one which directly or indirectly acquires either all or more than half of the number of shares in one or more companies. तो ये होल्डिंग कंपनी एक ऐसी कंपनी होती है जो कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली शेयर्स एक्वायर करती है, किसके, इक्विटी शेयर एक्वायर करती है एक या एक से ज़्यादा कंपनी के, so that to secure a controlling interest. लेकिन मेन बात यहाँ पे ये है कि उसके पास कंट्रोलिंग इंटरेस्ट होना चाहिए उस कंपनी के अंदर, ठीक है, जिस कंपनी को हम सब्सिडरी कंपनी कहते हैं, किसकी, होल्डिंग कंपनी की। ओके, फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं एक कंपनी ए है, एक कंपनी बी है। अगर एक कंपनी बी कंपनी के 50% से ज़्यादा शेयर्स परचेज कर लेती है तो एक कंपनी के पास बी कंपनी का कंट्रोलिंग इंटरेस्ट आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि जो बी कंपनी है वो ए कंपनी की सब्सिडरी कंपनी है और जो ए कंपनी है वो क्या है, होल्डिंग कंपनी है, किसकी, बी कंपनी की। ओके, I hope कि आपको एक बात क्लियर होगी होगी। चलिए मूव करते हैं। अब कई बार इससे क्वेश्चन आ जाता है what which one of the following is the advantages of holding company. तो होल्डिंग कंपनी की क्या क्या एडवांटेज होंगी? पहली बात तो ये कि subsidiary company maintain their separate identity. जो सब्सिडरी कंपनी है वो क्या है, एक अपनी सेपरेट आइडेंटिटी बना के चलेगी, किससे, होल्डिंग कंपनी से सेपरेट आइडेंटिटी। ओके, ताकि उसका जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो सेपरेटली काउंट हो सके। The public company may not be aware of the existence of combination among the various company. The public may not be aware, public को क्या है इस चीज़ के बारे में हो सकता है कि ना इसको इन्फॉर्मेशन हो कि वो इसकी सब्सिडरी कंपनी है, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें जो एम आई है, रियलमी कंपनी है, ये सब क्या है, एक सब्सिडरी कंपनी है, किसकी, एक पर्टिकुलर कंपनी है जिसकी सब्सिडरी कंपनी है। ओके, मेरे ख्याल से वो बी इलेक्ट्रिकल कंपनी है, कोई एक कंपनी है उसी की सब्सिडरी कंपनी है। ये जो रियलमी हो गया, एम आई, शोमी होगी, ये सब क्या है, सब्सिडरीज कंपनी है। बट पब्लिक को इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस नहीं है। ओके, वो तो एक पर्टिकुलर कंपनी समझते हैं, शोमी एक अलग कंपनी है, रियलमी एक अलग कंपनी है, बट नहीं, ये क्या है, एक सब्सिडरीज कंपनी है।
Okay, it would be possible to carry forward losses of for income tax purposes. तो हम क्या कर सकते हैं कि इस सब्सिडरी और होल्डिंग कंपनी में क्या है कि जो सब्सिडरी कंपनी अगर लॉसेस फेस कर रही है तो वो क्या कर सकती है, ट्रांसफर कर सकती है उन लॉसेस को for the income tax purpose. इस subsidiary company prepare its own account, और हर एक सब्सिडरी जो है अपनी खुद के अकाउंट्स प्रिपेयर करेगी separate separation from holding company account. अगर हम बात करें कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो सबसे पहली बात तो ये कौन से स्टैंडर्ड के अंदर इसको प्रिपेयर किया जाता है, तो ACCOUNTING स्टैंडर्ड 21 के अंदर जो है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है प्रिपेयर की जाती है। So from 1st April dated for ending 31st March 2002, the, uh, the ACCOUNTING STANDARD 21 is applicable to all enterprises that prepare consolidated financial statement. तो ACCOUNTING STANDARD 21 जो है हर एक एंटरप्राइजेस पर एप्लीकेबल करते हैं जो कि कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं। It is mandatory for listed companies as well as banking company. तो ये लिस्टेड और बैंकिंग दोनों कंपनीज के लिए क्या है, मैंडेटरी है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करना। ओके, अगर उनकी कोई सब्सिडरीज कंपनी है तो। उसके बाद हम बात करते हैं द कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या इंक्लूड होता है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है, इसमें profit and loss account include होता है, बैलेंस शीट होती है, कैश फ्लो स्टेटमेंट होता है, notes to account except typical notes, segment reporting भी इसका एक पार्ट है। तो यह भी चीज़ याद रखना है कि सेगमेंट रिपोर्टिंग जो है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट का एक पार्ट है। ओके, अब हम बात करते हैं ह्यूमन रिसोर्सेज ACCOUNTING. इसके जो मेथड्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Human resources ACCOUNTING, human resource कौन होता है, जितने भी एम्प्लॉयज होते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के, वो क्या होता है, ह्यूमन रिसोर्स होता है। ठीक है, तो इसके ACCOUNTING हम किस तरह करते हैं, मेनली हम इस चीज़ के बारे में बात करेंगे इस टॉपिक के अंदर। तो the valuation of human resource along with other assets are also required in order to find out the total cost of organisation. तो अगर आपको कोई कहे कि टोटल ऑर्गेनाइजेशन की कॉस्ट क्या होगी, तो हम उसमें ह्यूमन असेट्स को भी इंक्लूड करके चलेंगे। ठीक है, जनरली जो एम्प्लॉयज होते हैं वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए असेट्स होते हैं। ओके, जब हम ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यू निकाल रहे हैं तो उस असेट्स की भी हम एम्प्लॉयज की भी वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। बट वो कैसे करेंगे, उनके अलग अलग मेथड्स हैं। In 1960, Rensis Likert, along with other social researchers, made an attempt to define the concept of human resources ACCOUNTING. तो आ सकता है कि ह्यूमन रिसोर्सेज ACCOUNTING का कंसेप्ट किसने दिया था, तो रेनिस लिंकर्ट ने अलॉन्ग विद अदर रिसर्चर के साथ इस कंसेप्ट को डेवलप किया था। ओके, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है ह्यूमन रिसोर्सेज ACCOUNTING के? Provide cost value information. देखो जनरली हम क्या कर सकते हैं, एम्प्लॉयज को असेट्स तो मानते हैं लेकिन हम उसको ऑब्जेक्टिव को कैलकुलेट, उनकी कॉस्ट को कैलकुलेट नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसकी इंफॉर्मेशन हम किससे निकाल सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज ACCOUNTING से निकाल सकते हैं। Enable management manager to monitor the use of human resource. वो क्या कर सकते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज ACCOUNTING के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, मॉनिटर कर सकते हैं कि हम किस तरह ह्यूमन रिसोर्स का यूज एफिशिएंट वे में कर सकते हैं। फाइंडिंग डेप्रिसिएशन और appreciation among human resource. Generally हमारी इस एसेट्स पर डेप्रिसिएशन नहीं लगता, लेकिन इसको भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं किसके थ्रू, ह्यूमन रिसोर्सेज ACCOUNTING के थ्रू, इनके अकाउंट्स मेंटेन करके।
Assisting in developing effective management practices, हम इसकी हेल्प से क्या कर सकते हैं, इफेक्टिव मैनेजमेंट प्रैक्टिस को डेवलप कर सकते हैं। Increasing managerial awareness of the value of human resources, हम मैनेजरियल अवेयरनेस को क्या कर सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं methods for valuation of human resource. तो कौन कौन से मेथड्स हैं, जनरली क्वेश्चन आपको मेथड्स में से ही देखने को मिलेगा कि इस मेथड को किसने डेवलप किया था, इसके regarding ही इसको मेनली आपको देखने को मिल सकता है। सबसे पहले बात करते हैं हिस्टोरिकल कॉस्ट मेथड। अब इस मेथड के अंदर क्या है, सबसे पहली बात तो ये मेथड दिया किसने था, ये मेथड रेनिस लिंकर्ट ने दिया था, तो ये चीज आपको याद रखनी है। Under this method all actual cost incurred on recruitment, training, familiarization are capitalize. तो सबसे पहला टास्क हमारा ये होता है इस मेथड के अंदर कि जितने भी एक्चुअल कॉस्ट जो हमने लगाई है किस चीज़ के ऊपर, एम्प्लॉय को रिक्रूट करने में, उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड करने में, उसको हम क्या करेंगे, कैपिटलाइज करेंगे, टोटल करेंगे उसका। Then the capitalized cost is amortized, written off over the period on an employee service in the organization. तो हम क्या करेंगे, एक एस्टिमेट लगा के चलेंगे कि एक एम्प्लॉय कितने टाइम तक एक ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करेगा, तो उस कॉस्ट को हम अमोर्टाइज कर देंगे, मतलब कि एस्टिमेट लगा के हम उसको क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे उन ईयर्स के बीच में, ठीक है, कि एक एम्प्लॉय से हमें कितना बेनिफिट मिल रहा है और उसकी कितनी कॉस्ट है हर मंथ, हर ईयरली कितनी कॉस्ट उसको पड़ रही है हमको, ठीक है, उससे हम क्या निकाल लेंगे, बेनिफिट अपना निकाल लेंगे। In case the employee leaves the organization before his expected service, the remaining amount is written off completely in that particular year. अब मान लो मैंने मान के चला कि एक एम्प्लॉय 20 साल तक काम करेगा, ठीक है, तो मैंने उसकी जो कॉस्ट है, रिक्रूटमेंट की कॉस्ट, ट्रेनिंग की कॉस्ट, उस कॉस्ट को मैंने अमोर्टाइज कर दिया 20 साल तक के लिए। लेकिन अगर एम्प्लॉय 10 साल में ही छोड़ के चला गया तो मैं लास्ट ईयर में जो है जितनी बची हुई कॉस्ट है उसको वहाँ पे क्या कर लूँगा, सेट ऑफ कर दूंगा। होप आपको क्लियर हो गया होगा। हमें जस्ट इसका मेन बात यह है कि ये किसने डेवलप किया था, हमको इस चीज़ से मेन मोटिव हमारा रहना चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। उसके बाद हम बात करते हैं रिप्लेसमेंट कॉस्ट मेथड। ये मेथड किसने दिया था, फ्लैम होल्स ने दिया था। अगेन एक इंपॉर्टेंट है मेथड है। Under this method replacement cost refer to the cost of replacing an existing employee. कि अगर मान लो इसमें मैं किसकी कॉस्ट कैसे निकालूंगा, कि मान लो एक एम्प्लॉय ऑलरेडी वर्क कर रहा है और मैं इसकी कॉस्ट कैसे, उस एम्प्लॉय को अगर मैं आज रिप्लेस करता हूं तो मुझे कितना खर्चा आएगा उसको रिप्लेस करने में, वो कॉस्ट जो होगी वो मेरे लिए पर्टिकुलर कॉस्ट होगी, मेरी ह्यूमन एसेट्स की cost. In other words, replacing cost is the cost that would cost to replace the existing human resource with human capitalization capable of rendering equaling services. कि मतलब कि अगर मैं एक एम्प्लॉय को अगर आज के टाइम पे मैं उसको क्या करूं, रिप्लेस करना चाहूं दूसरे एम्प्लॉयज के साथ जो इक्वल सर्विस प्रोवाइड करे, तो मुझे कितनी कॉस्ट आएगी, वो मेरे लिए एक्चुअल कॉस्ट होगी किसकी, उस एम्प्लॉय की। अब बात करते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मेथड। तो developed by H C Kiman Jones. तो आपको याद रखना है कि किसने इस मेथड को डेवलप किया था, developed by H C Kiman Jones. This method is used to value employees possessing certain skills and thus in rare in availability. तो ये जो मेथड है उन एम्प्लॉयज पर ही काम करता है जो एम्प्लॉय जो है सर्टेन स्किल्स को पोजेस करते हैं, ठीक है। मान लो किसी एक वर्क को करने के लिए पर्टिकुलर स्किल्स की रिक्वायर्ड होती है, टेक्निकल वर्क को करने के लिए टेक्निकल स्किल्स रिक्वायर्ड होती है, तो जिस एम्प्लॉयज के पास टेक्निकल स्किल्स हैं उस एम्प्लॉयज़ की कॉस्ट को मेजर करने के लिए ही इस मेथड का यूज किया जाता है। Manager willing to acquire such scarce employees offer bid prices. तो मैनेजर क्या करते हैं, बिड प्राइजेस लगाते हैं कि कौन सा एम्प्लॉय उनको इजिली अवेलेबल हो जाएगा, इतने प्राइस में अवेलेबल हो जाएगा। The bid is arrived at calculating actual और expected rate for capitalization of the supposed earning to be earned by such employees. और जो बिड के प्राइजेस होते हैं वो उनकी पर्टिकुलर अर्निंग पर डिपेंड करते हैं कि उन एम्प्लॉयज से हमें कितना बेनिफिट रिसीव हो रहा है, ठीक है। तो ये थोड़े टेक्निकल मेथड्स हैं, इनका जनरली आपको थोड़ा सा रिमाइंड करके ही चलना पड़ेगा इन मेथड्स को। तो जनरली आपके ऊपर आ सकता है कि मैच ऑफ द फॉलोइंग में आ सकता है कि opportunity cost method, replacement cost method, तो यहाँ पे आ सकता है बिड प्राइसेस, और उसके बाद बात कर, करी जा सकती है कि रिप्लेसमेंट कॉस्ट। तो इससे आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग में क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट मेथड की अगर हम बात करें इकोनॉमिक वैल्यू एडेड मेथड, तो इकोनॉमिक वैल्यू मेथड क्या है? Under this method human assets is valued on the basis of contribution they are likely to make to the organisation till their retirement from the jobs. तो इस मेथड के अंदर अगर हमें ह्यूमन एसेट्स की वैल्यू निकालनी है तो हम कैसे निकालेंगे कि जो ह्यूमन है, पर्टिकुलर जो एम्प्लॉय है, उसका कितना कंट्रीब्यूशन रहा है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ओके, जब तक उसकी रिटायरमेंट नहीं हो जाती तब तक का। The payment made to them in front of in form of pay, allowances, benefit etcetera are estimated and the discount appropriately to arrive at the present economic value of the individual. तो इसमें हम क्या करते हैं, जितने भी मैं उसको कॉस्ट लगा चुका हूँ, जितनी मैं उसको सैलरी दे चुका हूँ, बोनस दे चुका हूँ, वो कैलकुलेट करूंगा, और जितना, जितने टाइम तक वो मेरी ऑर्गेनाइजेशन में सर्विस करेगा एक एस्टिमेटेड लेवल पर, उसको प्रेजेंटली मैं डिस्काउंट करके टोटल का उनका जो डिफरेंस होगा वो मेरे लिए क्या होगा, बेनिफिट होगा, ठीक है। कितनी वो सर्विस प्रोवाइड करेगा और कितना मैंने उसके ऊपर कॉस्ट लगा चुका हूँ, अगेन उन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो मेरे लिए क्या होगा, उसकी वैल्यू ही होगी। उसके बाद हम बात करते हैं present value of future earning model. Again एक इंपॉर्टेंट मॉडल है, किसने दिया था, Baruch Levy and Abbas Quachwat, is based on the economic concept of human capital. तो इन दोनों ने दिया था। The value of human capital is the present value of future earning of people till retirement. तो जो ह्यूमन कैपिटल की जो, हम क्या इसमें कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम जो रिटायरमेंट तक की उसकी एस्टिमेट लगा के चलेंगे कि उसकी रिटायरमेंट कब होएगी, उसको हम क्या है प्रेजेंट में हम क्या कर लेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे, प्रेजेंट वैल्यू उसकी कैलकुलेट कर लेंगे। This model is also known as compensation model. तो अगेन क्वेश्चन आ सकता है कि present value future earning model का अनदर नेम क्या है, compensation model, as it consider employee compensation as the reasonable measure of individual value to an organisation. Okay, चलिए मूव करते हैं। अब बात करते हैं फंड फ्लो एनालिसिस, एक important concept fund and cash flow, बहुत जो है दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है, जनरली आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है इस टॉपिक में से। चलिए ओके, बात करते हैं फंड फ्लो एनालिसिस। तो flow of fund Means inward and outward movement of fund of an enterprise. तो फंड फ्लो का मतलब क्या है? फंड का फ्लो होना। अब वो फंड ऑर्गेनाइजेशन में से बाहर की तरफ भी फ्लो हो सकता है। अगर मैंने कुछ परचेज किया, मानो मैंने रॉ मटेरियल परचेज किया, तो फंड क्या है, आउटवर्ड फ्लो हो रहा है। फंड इनवर्ड फ्लो भी हो सकता है। मैंने गुड्स सेल करे, सेल करने के बाद पैसे मेरे को मिले, फंड्स ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आया। Okay, basically fund denote to the working capital, लेकिन जो फंड्स है मेनली यहाँ पे वर्किंग कैपिटल को डेनोट करता है। And flow means movement and changes, flow means movement and changes. Okay, so fund flow analysis is the analysis of flow of fund from current assets to fixed assets और current assets to long term liabilities. तो फंड फ्लो एनालिसिस किस चीज़ के regarding एनालिसिस है कि फ्लो, जो फंड है वो किस तरह फ्लो कर रहा है, करंट असेट्स से फिक्स असेट्स की तरफ या फिर करंट असेट्स से लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज की तरफ। तो मेनली हम इस चीज़ का एनालिसिस करते हैं फंड फ्लो एनालिसिस के अंदर। तो टू मेजर कंसिडरेशन है फंड फ्लो एनालिसिस में। सबसे पहले है एप्लीकेशन ऑफ फंड, दूसरा है सोर्सेज ऑफ फंड। ठीक है, एप्लीकेशन मतलब कि फंड को मैं कहाँ कहाँ यूज कर रहा हूँ। ठीक है, अगर ऑर्गेनाइजेशन का जो फंड है उसको मैं कहाँ कहाँ यूज कर रहा हूँ उसको मैं कहूँगा एप्लीकेशन ऑफ फंड। दूसरा सोर्सेज ऑफ फंड, कहाँ कहाँ से फंड मेरे को मिल रहा है उसको मैं कहूँगा सोर्सेज ऑफ फंड, कौन कौन से सोर्सेज से। Transaction that increasing working capital into the enterprises are application of fund. जिससे मेरी वर्किंग कैपिटल इंक्रीज हो रही है उसको मैं कहूँगा application of fund. Transaction that decrease in working capital are called sources of fund. और जिससे मेरी वर्किंग कैपिटल डिक्रीज हो रही है उसको मैं कहूँगा sources of fund. Okay, why fund flow statement is prepared. अब क्वेश्चन आता है कि हम फंड फ्लो स्टेटमेंट को क्यों प्रिपेयर करते हैं। तो to analyse the reason for change in financial statement, कि मेरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्यों चेंज आ रहा है, why there is a change in the financial statement, उस चीज को जानने के लिए मैं फंड फ्लो स्टेटमेंट प्रिपेयर करता हूँ। To explain the changes in working capital, कि मेरी वर्किंग कैपिटल, मेरी कंपनी की जो वर्किंग कैपिटल है उसमें क्यों चेंजेस आ रहा है उस चीज को जानने के लिए। And by depicting all inflow and outflow of fund the statement shows the net impact on working capital, कि मेरी वर्किंग कैपिटल पर नेट इंपैक्ट क्या पड़ रहा है। मतलब कि अगर ऑल दो अगर कंक्लूजन निकाल के बात की जाए तो फंड फ्लो एनालिसिस होता किस लिए है, सिर्फ मेरी वर्किंग कैपिटल की पोजीशन क्यों चेंज हो रही है और कितनी चेंज हो रही है, इस चीज को जानने के लिए मैं fund flow analysis statement prepare करता हूँ। The fund flow analysis involve the preparation of two statement. तो फंड फ्लो एनालिसिस के अंदर दो स्टेटमेंट प्रिपेयर की जाती है। एक तो है स्टेटमेंट और schedule of changes in working capital, second है statement of sources and application of fund. तो ये दो स्टेटमेंट जो है प्रिपेयर की जाती हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं statement of change of schedule, statement और schedule of changes in working capital. तो इस स्टेटमेंट का प्राइमरी पर्पस क्या होता है, to explain the net change in working capital, कि ये हमें बताती है कि नेट चेंज कितना आया है वर्किंग कैपिटल के अंदर, उसको जानने के लिए मैं क्या प्रिपेयर करूंगा, statement of changes in working capital.
The schedule or statement of changes in working capital is a statement that compares the change in the amount of current assets and current liabilities. So the schedule of statement of working capital is a statement that compares the changes in the amount of current assets and liabilities. तो इस स्टेटमेंट के अंदर हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं करंट असेट्स और करंट लाइबिलिटीज का। ओके, जिसके थ्रू हमें ये पता करता है, पता चलता है कि कितना चेंज आया है हमारी वर्किंग कैपिटल के अंदर। अब बात करते हैं जैसे कि इंक्रीज इन करंट असेट्स। अगर मेरे करंट असेट्स इंक्रीज हो रहे हैं, current assets in the sense हम कह सकते हैं डेटर्स हो गया, ओके, स्टॉक हो गया, ये हमारा करंट असेट्स है। अगर इसमें इंक्रीज हो रहा है तो हम कह सकते हैं कि जो हमारी वर्किंग कैपिटल है वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, उसके ऊपर पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। अगर मेरे करंट असेट्स डिक्रीज हो रहे हैं तो हम कह सकते हैं हमारी वर्किंग कैपिटल क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। अगर मेरे करंट लाइबिलिटीज इंक्रीज हो रही है, okay, current liability in the sense हम कह सकते हैं बिल्स पेबल हो गया, ठीक है। अगर मेरी करंट लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है तो हमारी डिक्रीज हो रही है क्या, वर्किंग कैपिटल, तो मेरी वर्किंग कैपिटल क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। अगर मेरी करंट लाइबिलिटीज डिक्रीज हो रही है तो मेरी वर्किंग कैपिटल पर क्या है, पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, मेरी वर्किंग कैपिटल क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। ओके, तो ये आपको याद रखनी है, जनरली क्वेश्चन आ सकता है, मैच ऑफ द फॉलोइंग में क्वेश्चन हमको देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं फंड फ्लो स्टेटमेंट, ठीक है। हमने दो बात करी थी, एक तो हमने कहा था कि statement of change in fund flow और सेकंड थी फंड फ्लो स्टेटमेंट। अब हम फंड फ्लो स्टेटमेंट के बारे में बात करते हैं। After preparing the schedule of changes in working capital, सबसे पहले हम शेड्यूल बनाएंगे, उसके बाद हम बनाएंगे फंड फ्लो स्टेटमेंट। जो फाइनली हम जो प्रिपेयर करेंगे वो फंड फ्लो स्टेटमेंट होगा। The next step is to prepare the fund flow statement to find out the different sources and application of fund. तो सोर्सेज और एप्लीकेशन फंड को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या बनाएंगे, fund flow statement. Under this statement focus is given on changes in fixed assets and fixed liabilities. तो इस स्टेटमेंट के अंदर जो हमारा चेंजेस रहेंगे वो किस पर रहेगा कि फिक्स्ड असेट्स और फिक्स्ड लाइबिलिटीज में कितना चेंज आ रहा है। हमने उसमें किसमें देखा था, जो इससे पहला पार्ट था उसमें हमने बात करी थी करंट असेट्स और करंट लाइबिलिटीज के अंदर, लेकिन फंड फ्लो स्टेटमेंट में हम बात कर रहे हैं फिक्स्ड असेट्स और फिक्स्ड लाइबिलिटीज के अंदर। तो ये हमारी कुछ फंड फ्लो स्टेटमेंट है। जनरली इसको आपको सोर्सेज ऑफ फंड्स, जितने भी सोर्सेज ऑफ फंड है और जितने भी एप्लीकेशन ऑफ फंड है, इनको आपको क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। ये आपको याद ही करने पड़ेंगे। जनरली इसके ऊपर से फ्लैट क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो सोर्सेज ऑफ फंड में क्या क्या आता है, ट्रेडिंग प्रॉफिट और fund from operation, issue of share capital, issue of debentures, raising of long term loans, receipts from partially paid up shares, sale of fixed assets, non trading receipts, net decrease in working capital. अगर हम एप्लीकेशन ऑफ फंड्स की बात करें तो क्या क्या आएगा, ट्रेडिंग लॉस और fund loss in operations, redemption of preference share capital, redemption of debentures, repayment of long term loans, purchase of fixed assets, purchase of long term investment, purchase of dividend, payment of tax, net increase और decrease in, uh, working capital. Okay, I hope कि आपको क्लियर होगा होगा। ये स्टेटमेंट है, जनरली आपको याद ही रखनी पड़ेगी। उसके बाद हम बात करते हैं कैश फ्लो एनालिसिस।
सो चलिए फ्रेंड्स डिस्कस करते हैं कैश फ्लो एनालिसिस के बारे में। सो कैश फ्लो एनालिसिस क्या है? जैसे कि हमने फंड फ्लो एनालिसिस के बारे में बात किया था कि फंड्स का ऑर्गेनाइजेशन में आना और जाना, उस चीज़ को एनालाइज करना, मतलब कि वर्किंग कैपिटल को एनालाइज करना। इसके अंदर हम बात करते हैं कैश से रिलेटेड, ठीक है। कैश का फ्लो किस तरह हो रहा है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, मतलब कैश आउटफ्लो है या इनफ्लो है। सो फ्रेंड्स अगर एक कैश फ्लो की बात की जाए तो कंपनी में जो कैश फ्लो होता है वो कई एक्टिविटीज से होता है। मान लो कि एक कंपनी ने कोई एसेट्स को सेल किया, तभी भी कंपनी के पास कैश आया, इनफ्लो हुआ। अगर मान लो कंपनी ने गुड्स सेल करे तभी भी कैश इनफ्लो हुआ। मान लो कंपनी ने शेयर्स इशू करे मार्केट के अंदर, तभी भी तो कंपनी के पास कैश आया, तभी भी कैश इनफ्लो हुआ, ठीक है। तो कैश, मान लो रॉ मटेरियल परचेज किया तब कैश आउटफ्लो हुआ, लेकिन ये जो कैश इनफ्लो हो रहा है, कैश आउटफ्लो हो रहा है, एक पर्टिकुलर एक्टिविटी से नहीं हो रहा, कोई ऑपरेटिंग एक्टिविटी से हो रहा है, कोई फाइनेंसिंग एक्टिविटी से हो रहा है, कोई इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से हो रहा है, ठीक है। तो इस करके जो है कैश फ्लो को हमने कैटेगराइज कर रखा है थ्री एक्टिविटीज के अंदर, जिसके बारे में हम डिटेल, जिसके बारे में हम स्टडी करेंगे नेक्स्ट स्लाइड्स के अंदर। ओके, सो बात करते हैं cash flow analysis is the evaluation of company cash inflow and cash outflow from operations, financing activities and investing activities. तो मेनली थ्री एक्टिविटीज हैं जहां से कैश इनफ्लो होता है और कैश आउटफ्लो होता है। Cash flow analysis is a technique used by investors and businessmen to determine the value of overall companies as well as the individual branches of large companies by looking at how much excess cash they produce. तो जनरली हम कैश फ्लो एनालिसिस इसलिए करते हैं ताकि हम पता लगा सकें कि हमारी कंपनी में कितनी लिक्विडिटी है एट प्रेजेंट, कि हमारे पास कितना एक्सेसिव कैश पड़ा हुआ है ताकि हम अर्जेंसी में यूज़ कर सकें, ठीक है। इस चीज़ को डिटरमाइन करने के लिए हम कैश फ्लो एनालिसिस का को प्रिपेयर करते हैं। अब इसके मेन कंपोनेंट्स की अगर बात करूं तो मैंने आपको बता ही दिया कि ऑपरेटिंग, इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग एक्टिविटीज इसके मेन कंपोनेंट्स हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं cash flow from operating activities. The net amount of cash coming in और leaving from the day to day business operations. तो day to day business operation, raw material में इन्वेस्टमेंट कर दी, कैश आउटफ्लो हो गया। तो ये डे टू डे ऑपरेशन से जो हम का कैश इनफ्लो और आउटफ्लो होता है उसको हम कहते हैं cash flow from operating activities. Okay, अगर हम बात करें इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज से तो cash flow from investing activities will include outflow of cash from long term assets. अगर मैं कोई लॉन्ग टर्म असेट्स में इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, मान लो लैंड कोई परचेज कर ली, कोई बिल्डिंग, कोई मशीनरी परचेज कर ली, उसमें मैं अपना कैश को इन्वेस्ट कर रहा हूँ, तो हम कहेंगे कैश आउटफ्लो हो रहा है किस एक्टिविटीज़ के अंदर, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ के अंदर। And inflow from the sale, और उन्हीं एसेट्स को सेल करने के बाद जो पैसा आएगा वो इनफ्लो होगा, ठीक है। तो cash flow from financing activities अगर हम पूछे बता, बात करें तो cash flow from financing activities is the cash outflow from to the entities, investors and share holders. मतलब कि इसके अंदर वो एक्टिविटीज आएंगी जिसके अंदर मान लो कि मैंने शेयर्स इशू करे मार्केट के अंदर, ठीक है, या बाय बैक करा, तो ये जो सारी चीज़ है ये फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ के पार्ट हैं। ओके, I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा।
सो, चलिए मूव करते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे यही आ सकता है, कोई एक पर्टिकुलर चीज़ दे देंगे, मान लो उन्होंने कहा कि परचेज ऑफ रॉ मटेरियल, तो बताओ कौन सी एक्टिविटीज़ का पार्ट है, ऑपरेटिंग का है, फाइनेंसिंग का है, इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ का पार्ट है, तो हमको उसमें से सिलेक्ट करना होगा। हो, आप इसके सारे के सारे एलिमेंट्स याद से पढ़ लेना। चलिए अब बात करते हैं ऑडिटिंग की। तो ऑडिटिंग के मीनिंग टाइप्स नया टॉपिक है एक तरह से, अभी अभी रिसेंटली 2019 में इसको इंक्लूड किया गया है, तो इस करके इसमें से क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा हैं। चलिए पढ़ते हैं। तो ऑडिटिंग क्या है? An audit is a independent examination of financial information of an entity whether profit oriented और नॉट. तो ऑडिट क्या है? एक इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है। इंडिपेंडेंट इन द सेंस कह सकते हैं कि जो ऑडिट है, जो मेनली जो जो एक अच्छे वाली ऑडिट जो कहते हैं वो इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन होती है जो कि एक्सटर्नल ऑडिटर के थ्रू की जाती है। वैसे तो ऑडिटिंग जो है इंटरनल ऑडिटर के थ्रू भी की जाती है, लेकिन जो एक पर्टिकुलर कहते हैं ना कि जो ऑडिट है रियली में वो एक एक्सटर्नल ऑडिट के थ्रू की जाती है, ऑडिटर के थ्रू की जाती है। The person conducting audit is known as the auditor. वो ऑडिटर होता है। ही मेक्स ए रिपोर्ट, और वो क्या करता है, ऑडिट करने के बाद एक रिपोर्ट तैयार करता है, ठीक है, जो, जो इसमें ये दिखाया जाता है कि कंपनी के ऑपरेशंस जो है किस तरह चल रहे हैं, तो उसके बारे में सारी डिटेल दी जाती है। He makes a report to the person appointing him after due examination of the accounting records and the accounting statement in the form of opinion on the financial statement. तो वो रिपोर्ट के अंदर अपना ओपिनियन प्रेजेंट करता है। तो ओपिनियन कैसा हो सकता है? ओपिनियन फेवरेबल भी हो सकता है, ओपिनियन अनफेवरेबल भी हो सकता है। तो टोटल हमारे पास चार तरह के ओपिनियन होते हैं। रिपोर्ट चार तरह की, क्लीन रिपोर्ट दी, अनफेवरेबल ओपिनियन दिया, तो इस चीज़ के बारे में भी हम आगे वाले स्लाइड्स में स्टडी करेंगे। अब एडवांटेजेस क्या हैं? सो सेफ गार्ड होते हैं, सीधी सी बात है। Act as a moral check, discover the areas of wastage and losses. अगर ऑडिटिंग के बाद हमें पता लग जाता है कि हमारे एक्चुअल अकाउंट्स हमारे क्या प्रॉफिट्स में चल भी रहे हैं या लॉसेस बियर करे जा रहे हैं। Auditing accounts are of greater in the state settlement of accounts at the time of admission और डिसोल्यूशन। तो एडमिशन और डिसोल्यूशन के टाइम पे भी हमको ऑडिटिंग की हेल्प मिलती है अगर हमारे अकाउंट्स ऑडिटेड होते हैं तो। अब ऑडिट के टाइप्स कितने होते हैं? तो on the basis of need, need के बेसिस पे एक्सटर्नल नीड और इंटरनल नीड ऑडिट होते हैं। On the basis of period of audit हम बात करें कंटिन्यूस ऑडिट होती है, इंटीरियम ऑडिट होती है और फाइनल ऑडिट होती है। तो the audit appointed to satisfy the internal managerial needs of the organisation is known as internal auditor. जो ऑडिटर इंटरनली मतलब कि एक कंपनी का एम्प्लॉय ही कंपनी की ऑडिटिंग कर रहा है उसको हम कहेंगे इंटरनल ऑडिटर। लेकिन अगर कोई एक्सटर्नल पर्सन अपॉइंट किया गया है ऑडिटिंग के लिए उसको हम कहेंगे external auditor. If the external need is a statutory need, the same external auditor is known as statutory auditor. अगर जो एक्सटर्नल नीड है वो एक स्टैट्यूटरी मतलब कि कंपलसरी है आपको करवाना ऑडिट, ठीक है, तो उसको हम कहेंगे statutory auditor.
On the basis of period of audit हम बात करेंगे कंटिन्यूस ऑडिट की। एक कंटिन्यूस ऑडिट कौन, a continuous audit is one where the auditor of और his staff is constantly engaged in checking the accounts during the whole period. तो कंटिन्यूस ऑडिट मतलब कि नाम से ही सजेस्ट हो रहा है कि वो ऑडिट जो कंटिन्यूसली चलती रहती है, ठीक है, जब तक बिजनेस चलता रहता है, तो वो क्या है, during the whole year, whole year जो इंटरनल स्टाफ है वो ही ऑडिट कर रखता है हमारे अकाउंट्स को, उसको कहेंगे कंटिन्यूस ऑडिट। एनुअल ऑडिट की बात करें तो जो साल के एंड में ऑडिट करते हैं हम अपने अकाउंट्स को, उसको कहते हैं annual audit, which carry at the end of the accounting period. Annual audit is also called periodical, final और कंप्लीटेड ऑडिट। तो इसको पीरियोडिकल भी कहते हैं, फाइनल और कंप्लीटेड ऑडिट भी कहते हैं। उसके बाद बात करते हैं इंटीरियम ऑडिट। इंटीरियम क्या है? मिड। इंटीरियम का मतलब ये क्या होता है? मिड, साल के मिड में। So and audit conducted between the two annual audit is also called interim audit. More commonly it is known in case of banks और as a half yearly review. तो बैंक्स के केस में जनरली इंटीरियम ऑडिट ही की जाती है। Interim audit helps management to take timely decision. तो इंटीरियम ऑडिट का सबसे मेन एडवांटेज यही है कि इसमें हम क्या ले सकते हैं, टाइमली डिसीजन ले सकते हैं। अगर मान लो मेरे को साल के मिड में ही पता लग जाए कि मेरे को क्या होता जा रहा है, कंटिन्यूसली लॉस बियर होता जा रहा है, तो मैं उसके ऊपर अच्छे से डिसीजन लेके उसको प्रॉफिट में चेंज कर सकता हूँ। अब मेन कंपोनेंट्स कौन से होते हैं ऑडिटिंग के? सबसे पहला आता है ऑडिट प्रोग्राम। ऑडिट प्रोग्राम क्या होता है? Audit programme is a description, memorandum और outline of the work to be done in the audit. तो ऑडिट प्रोग्राम क्या है? एक डिस्क्रिप्शन है, मेमोरेंडम है और outline of the work to be done in an audit, कि एक ऑडिट के अंदर क्या-क्या काम किया जाएगा। मतलब कि एक, मतलब कह सकते हैं कि एक ब्लूप्रिंट ही कह सकते हैं कि क्या-क्या काम किया जाएगा। एक आउटलाइन होती है कि हमको क्या-क्या, कौन-कौन से अकाउंट्स चेक करने हैं। And often of the time allotted, और उसका, उसको कितना टाइम अलॉट करना है, कौन से अकाउंट को चेक करने में कितना टाइम अलॉट करना है। And often of the time allotted and personal assignments prepared by the principal as a definition of audit scope और by an auditor for the guidance और कंट्रोल ऑफ असिस्टेंट। मतलब कि ऑडिट प्रोग्राम में हम सिर्फ ये डिटरमाइन करते हैं कि एक ब्लूप्रिंट कह सकते हैं कि हम ये करते हैं कि हमको कौन-कौन सा वर्क इसमें करना है, ठीक है, कौन-कौन से अकाउंट्स को ऑडिट करना है और कितने टाइम में हमको उसको ऑडिट करना है। ऑडिट फाइल्स की अगर हम बात करें, the maintenance of audit, the maintenance of files is very important for the office of the auditor so as to enable him to keep him for easy and ready reference. तो ऑडिट फाइल्स क्या हैं? ऑडिट फाइल्स की अगर हम बात करें तो, uh, the maintenance of files is very important for the office of the auditor so as to enable him to keep him for easy and ready reference. जब भी हम ऑडिट करते हैं तो ऑडिट करने के साथ साथ हम सारा का सारा रिकॉर्ड कलेक्ट करते हैं। उस रिकॉर्ड को हम एक पर्टिकुलर फाइल के अंदर डे-, अ, मतलब कि एक पर्टिकुलर फाइल बना के रखते हैं ताकि हम उसको ईजिली अवेलेबल करा सकें अगर कोई डिमांड करे हमसे, ठीक है, उसको हम कहेंगे audit file. There are two type of audit file, एक होता है, अ, एक होती है परमानेंट ऑडिट फाइल, एक होती है करंट ऑडिट फाइल, ठीक है। <clears throat> करंट ऑडिट फाइल तो वो है जो कि साथ के साथ ऑडिटिंग करते करते हम मेंटेन कर रहे हैं। परमानेंट है जबकि सब कुछ ऑडिट हो जाता है उसके बाद जो एक फाइल बनाई जाती है वो होती है परमानेंट ऑडिट फाइल।
उसके बाद होता है audit working papers. So audit working papers are personal written material which an auditor prepares with regard to all audit and contain techniques adopted by the auditor. तो ऑडिट वर्किंग पेपर्स कौन से होते हैं? एक पर्सनल रिटन मटेरियल होता है which an audit prepares with regard to all audit and contain techniques adopted by the auditor, his decision and conclusion. तो जब ऑडिटिंग हो रही होती है उस टाइम पे जो ऑडिटर है कुछ पेपर्स प्रिपेयर करता है जिसके अंदर वो मेंशन करता है कि उसने कौन सी टेक्निक्स का यूज़ करा है ऑडिटिंग करते वक्त, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें जो है उस पेपर्स पर क्या करता है, मेंशन करता है, उसको हम कहते हैं ऑडिटिंग वर्किंग पेपर्स। अब बात आती है ऑडिट नोटबुक क्या होती है। So an important component of audit working papers is audit notebook basically maintained by the audit clerk, जो कि ऑडिट क्लर्क के थ्रू मेंटेन की जाती है, in which he note down the important points and inquiries which he has to refer to official clients and to discuss with his senior or the auditor himself. तो ऑडिटिंग नोटबुक क्या है, एक बेसिकली uh, एक ऑडिट क्लर्क के थ्रू ही मेंटेन की जाती है, जिसके अंदर क्या है वो नोट डाउन करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एंड इंक्वायरीज, मतलब कि ऐसी इंक्वायरीज जिस चीज़ पर वो कोई कंक्लूजन नहीं निकाल पाया, ठीक है, जिसको वो अपने किसके साथ, सीनियर्स के साथ डिस्कस करता है। मान लो कोई चीज़ अकाउंट्स को ऑडिट कर रहा है और उस अकाउंट्स को ऑडिट करते हुए उसको कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है और वो उस अकाउंट को ढंग से ऑडिट नहीं कर पाया, तो वो अपने सीनियर्स के साथ उस चीज़ के बारे में डिटेल करता है, तो उसको कहाँ नोट डाउन करता है, उसको ऑडिट नोटबुक के अंदर नोट डाउन करता है। I hope कि आपको क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हम बात करते हैं वाउचिंग एंड वेरिफिकेशन। अगेन एक इंपॉर्टेंट है टॉपिक है। वाउचिंग का मतलब क्या होता है? Vouching is the examination of transaction of a business together with documentary and other evidence. जब भी आप कोई चीज़ परचेज करके लाते होंगे तो आपको साथ में एक कैश मेमो या कोई आपको बिल पर्टिकुलर मिलता होगा। वो जो बिल है एक तरह से एविडेंस है कि आपने क्या परचेज किया और कितने रुपए में परचेज किया है, उसको हम कह सकते हैं वाउचिंग, वाउचर कहते हैं, और वाउचर को कलेक्शन करना ही वाउचिंग होता है, ठीक है। उस चीज़ को एग्जाम, उस चीज़ को चेकिंग करना। उसके बाद कहते हैं the auditor must take care of following while vouching. तो ऑडिटर को क्या क्या पॉइंट, क्या किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए वाउचिंग करते वक्त? तो प्रॉपर फाइलिंग होनी चाहिए सीरियल ऑर्डर के अंदर, adoption of test checking methodology for examining voucher, तो एक पर्टिकुलर टेस्ट चेकिंग मेथोडोलॉजी अपनानी चाहिए। Comparison of evidences with accounting entries, जो जो एंट्रीज हैं ACCOUNTING में हमने एंट्रीज तो कुछ कर रखी हैं, लेकिन वाउचिंग जो हमारा प्रूफ है वो कुछ और बता रहा है, तो इन दोनों को करेक्टली मैच करना चाहिए। Voucher must be in the name of person और business whose account is audited, जिसके अकाउंट मैं ऑडिट करने जा रहा हूँ उसी के नाम पर वाउचर होने चाहिए। It must be related with business transaction, ये नहीं है कि मेरे घर के खर्चे और मैंने उसको बिजनेस के अंदर इन्वॉल्व करवा दिया कि मैंने कहा लो मैं ये खरीद के आऊँ, नहीं, वो बिजनेस ट्रांजेक्शन से रिलेट होना चाहिए। Voucher should relate to period under audit, it must be in printed form, तो वाउचर जो है हमेशा प्रिंटेड फॉर्म में ही होना चाहिए। चलिए वेरिफिकेशन की बात करी जाए तो वेरिफिकेशन एक प्रोसेस है। That statement on account on item is accurate और स्टेटली प्रॉपर, प्रॉपर स्टेटेड प्रॉपरली। तो वेरिफिकेशन का मतलब ये है कि हम ये चेक करते हैं कि जो uh, हमारे uh, जितने भी अकाउंट्स हैं, जितने भी हमने बैलेंस जो अपने अकाउंट्स में मेंटेन कर रखे हैं वो एक्यूरेट है और प्रॉपरली उनको हमने स्टेट कर रखा है। मतलब अगर मेरे पास इतने एसेट्स हैं, अगर मैंने अपने अकाउंट्स में ये सब कुछ शो कर रखा है तो वो करेक्टली होने चाहिए।
It is an inquiry into the value, ownership और टाइटल, एग्जिस्टेंस और पोजेशन। तो मेनली वेरिफिकेशन हम किस लिए करते हैं? ये जानने के लिए कि जो हमारे पास एसेट्स हैं क्या उनकी जो ओनरशिप है वो हमारे पास ही है या किसी और के पास है, उनका जो टाइटल है वो हमारे पास ही है या किसी और के पास है। अगर कोई एसेट्स मैंने परचेज कर रखा है तो सीधी सी बात है उसकी ओनरशिप भी मेरे पास ही होनी चाहिए। तो उसकी ओनरशिप को वेरीफाई करने के लिए हम क्या करते हैं, वेरिफिकेशन करते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं ऑडिट रिपोर्ट की। अगेन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है ऑडिट रिपोर्ट, कई बार क्वेश्चन आया हुआ है इसमें से, तो इसको भी हम ध्यान से कर लेना। The audit report is the report that contains the audit opinion. अब एक ऑडिटर है जिसने सारे ऑर्गेनाइजेशन के डॉक्यूमेंट्स की क्या करी है, ऑडिटिंग करी है। अब उनको ऑडिटिंग करने के बाद वो अपने एक ओपिनियन निकालता है कि क्या जो मेरे ऑडिटिंग, मेरे जो रिपोर्ट्स, मेरे जो डॉक्यूमेंट्स थे जो मैंने मेंटेन कर रखे हैं वो करेक्टली स्टेटेड है भी या नहीं है। तो उसके ऊपर वो अपना कंक्लूजन निकालता है, उस कंक्लूजन को ही हम ओपिनियन कह सकते हैं, ठीक है। The audit report is a report that contain audit opinion which is issued by the independent auditor. सबसे बड़ी बात यहाँ पे यह है कि ये इंडिपेंडेंट ऑडिटर के थ्रू ही दिया जाता है ओपिनियन जो है, after their examination on the entities financial statement and related reports. Mostly those reports are issued based on the result of auditor professional examination against the measurement criteria और स्टैंडर्ड। तो सबसे बड़ी बात है जो ऑडिट ओपिनियन है वो एक एक्सटर्नल ऑडिटर के थ्रू ही दिया जाता है या प्रोफेशनल ऑडिटर के थ्रू ही दिया जाता है। इंटरनल ऑडिटर कभी भी ओपिनियन सही से नहीं दे सकता, ठीक है। अब बात करें टाइप्स ऑफ ऑडिट रिपोर्ट की, इसके टाइप्स ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है अनक्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट और जिसको हम कह सकते हैं क्लीन ऑडिट रिपोर्ट। अब क्लीन ऑडिट रिपोर्ट कौन सी होती है? It is issued by the auditor to financial statement when auditor founds no material misstatement. मतलब एक ऑडिटर ने सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक किया और चेक करने के बाद कहा कि आपके सारे के सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो ठीक हैं, कोई भी आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें मिस मटेरियल स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है, कोई भी ऐसा फ्रॉड केस नहीं मिला मुझे। तो उस टाइम पे जो वो ओपिनियन इशू करेगा वो कौन सा होगा, अनक्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट, और जिसको हम कह सकते हैं clean clean audit report opinion जो है वो इशू करेगा। This is a good sign, और ये गुड साइन होता है for all the stakeholder, ठीक है। अगर आपकी रिपोर्ट सही निकल के आ रही है तो बिल्कुल अच्छी बात है कि आपका एक जो इफेक्ट जाएगा वो एक अच्छा ही जाएगा। उसके बाद आता है क्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट। अभी क्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट कौन सी होती है? It is the report that is issued by the auditor to the financial statement that found material misstatement on them, but those material misstatement are not persuasive. In this case, the auditor has a qualified audit report opinion on the qualified audit report. तो इसमें क्या है, क्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट में क्या है कि ऑडिटर ने क्या किया, डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई तो किया, उसने वेरीफाई करने के बाद उसको कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि डाउट सा लगा कि मटेरियल मिसस्टेटमेंट फाइंड आउट हुए उसके अंदर, और उसको डाउट लगा कि यार इसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ है, तो उस टाइम पे जो वो ओपिनियन देगा वो होगा क्वालिफाइड ओपिनियन, ठीक है, क्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट जिसको हम कह सकते हैं।
In this case, auditor issued qualified audit opinion on the qualified audit report. However, if the auditor think that the misstatement is pervasive and this will issue, uh, this will issue the adverse opinion in this report. मतलब कि एक मान लो मैं ऑडिटर हूँ, मैंने किसी कंपनी के डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई किया और मेरे को वेरीफाई करने के बाद मेरे को लगा, ऐसा लगा, महसूस हुआ कि कहीं ना कहीं गड़बड़ है, बट मैं अभी एक्यूरेटली कह नहीं सकता कि गड़बड़ मेरे को क्या लगी, लेकिन मेरे को ऐसी फीलिंग आई कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, ठीक है। इस टाइम पे मैं जो रिपोर्ट इशू करूंगा वो होगा क्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट, लेकिन मैंने उसको गलत भी नहीं बताया, ये भी याद रखना मैंने उसको गलत नहीं बताया, लेकिन मेरे को डाउट है तो इसलिए मैंने क्वालिफाइड ऑडिट रिपोर्ट। लेकिन अगर मेरा डाउट यकीन में बदल जाता है, अगर मेरे को कोई शक है और शक मेरा यकीन में बदल जाता है, तो उस टाइम पे मैं जो रिपोर्ट इशू करूंगा वो होगा एडवर्स ओपिनियन जो मैं इशू करूंगा उस चीज़ के regarding. तो थर्ड जो आता है वो एडवर्स ऑडिट रिपोर्ट होता है। It is a type of audit report issued to the financial statement when auditor found that there are material misstatement. जब ऑडिटर को यकीन हो जाता है कि इसके जो अकाउंट्स है उसमें कुछ ना कुछ फ्रॉड है, उस टाइम पे जो ओपिनियन दिया जाता है वो कौन सा होता है, एडवर्स ओपिनियन होता है, एडवर्स ओपिनियन ऑडिट रिपोर्ट जिसको हम कह सकते हैं। इसके बाद है डिस्क्लेमर ऑडिट रिपोर्ट। ये कौन सी रिपोर्ट होती है? It is a report that issues the financial statement where there is a matter to the auditor independence and those matter cause auditor not to be able to obtain sufficient audit evidence to support their opinion. इसमें क्या होता है कि ऑडिटर को क्या है, ऑडिटर ने ऑडिटिंग तो करी लेकिन उसको उसको एविडेंस नहीं मिले। मान लो मैं कहूँ कि मैंने उस किसी से पूछा एम्प्लॉय से, उसने कहा कि मैंने परचेज तो करा है, ठीक है, लेकिन इसके वाउचर प्रेजेंट नहीं है एट that time, उस टाइम पर उसको वाउचर नहीं मिले, उसकी एविडेंस नहीं मिले, तो उस टाइम पे ऑडिटर की भी गलती नहीं है, ठीक है, कि उसको वाउचर ही नहीं मिले। अब हो सकता है कि उन्होंने परचेज किया हो लेकिन उनसे वाउचर गुम हो गए हो, तो वो क्या है, कंफ्यूजिंग वाली स्टेज आ जाती है। तो इस स्टेज पर आके जो ऑडिटर है वो जो ओपिनियन देता है वो होता है disclaimer opinion. This has happen when auditor has prevented to access to certain information related to items और अकाउंट्स। और ये ऐसा तब होता है जब ऑडिटर के पास जो इन्फॉर्मेशन उसको रिक्वायर्ड होती है वो उसको असेस नहीं करवाई जाती। मान लो मेरे को इन्फॉर्मेशन चाहिए कई सारे अकाउंट्स की, लेकिन वो प्रोवाइड नहीं की गई कंपनी के थ्रू, तो इस टाइम पे जो ओपिनियन दिया जाएगा वो डिस्क्लेमर ओपिनियन दिया जाएगा, ठीक है, ऑडिटर के थ्रू। लेकिन इस डिस्क्लेमर ओपिनियन का मतलब है कि मैं कोई कंक्लूजन पर नहीं निकल के आ सकता क्योंकि मेरे पास सारी इन्फॉर्मेशन नहीं है। Okay, so recent trends in auditing, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देख लो इसके बारे में भी कौन कौन से ट्रेंड्स है ऑडिटिंग के अंदर। सबसे पहला आता है मैनेजमेंट ऑडिट। तो management audit is a systematic examination of the decision and actions of the management to analyse the performance. तो मैनेजमेंट ऑडिट के अंदर हम किस चीज़ की ऑडिटिंग करते हैं, मैनेजमेंट के डिसीजंस की ऑडिट करते हैं, ठीक है, कि उन्होंने कौन कौन से एक्शन लिया है, कौन कौन से डिसीजन लिया है। Management audit involve the review of managerial aspects like organisational objective, procedures, control and systematic, and to check the efficiency और परफॉर्मेंस ऑफ द मैनेजमेंट। मतलब मैनेजमेंट ऑडिट का मतलब सिंपल यही है कि हम मैनेजमेंट से रिलेटेड टास्क को क्या कर रहे हैं, ऑडिटिंग कर रहे हैं, कि मैनेजमेंट की डिसीजन कैपेसिटी को देख रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव क्या है, पॉलिसीज क्या है, इन चीज़ों के regarding auditing को हम मैनेजमेंट ऑडिट कहते हैं।
So management audit mainly examine the non financial data. तो नॉन फाइनेंशियल डाटा को ही एग्जामाइन करते हैं, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है आपको। उसके बाद हम बात करते हैं energy audit. An energy audit is an inspection survey and analysis of energy flow of for energy conservation in building. तो एनर्जी ऑडिट किस चीज़ का ऑडिटिंग करते हैं, इसके अंदर हम एनर्जी की फ्लो, कितनी एक बिल्डिंग के अंदर एनर्जी कितनी फ्लो हो रही है, उस चीज़ की ऑडिटिंग को हम क्या कहते हैं, energy audit. It may include a process और system to reduce the amount of energy input into the system without negatively impact the output. तो एनर्जी मतलब कि हम यहाँ पे मेनली बात कर रहे हैं किस चीज़ की, इलेक्ट्रिसिटी की, मतलब कि हम एनर्जी कितनी फ्लो हो रही है उसको किस तरह रिड्यूस, इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है कि हम किस तरह एनर्जी को रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, ताकि हमारा आउटपुट भी इफेक्ट ना हो। ये नहीं है कि हम इलेक्ट्रिसिटी को सेव तो कर रहे हैं बट हमारा आउटपुट पर उसका इंपैक्ट पड़ रहा है, ये चीज़ एनर्जी ऑडिट के अंदर नहीं इंक्लूड करी जाएगी। इसके बाद हम बात करते हैं environmental audit. Environmental auditing is a management tool design to provide information on environmental performance. तो इन्वायरमेंटल ऑडिटिंग क्या है, एक मैनेजमेंट टूल है जिसको डिजाइन किया गया है to provide information on environmental performance to the right people at the right time. This audit encompasses So this audit encompasses all kind of activities related to environmental measures of an organization. So इस ऑडिट में हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन का एनवायरनमेंट पर क्या इंपैक्ट पड़ता है, तो उस चीज़ को हम एनालाइज करते हैं इस ऑडिट के अंदर कि क्या क्या अगर पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ रहा है या नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, दोनों एनवायरनमेंट को हम देखते हैं, एनालाइज करते हैं। Through environmental audit information is provided to all level of management for different purposes. तो इसको क्या है, इस ऑडिट, इस इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड किया जाता है जितने भी लेवल्स हैं मैनेजमेंट के, चाहे लोअर मैनेजमेंट हो, चाहे मिडल हो, चाहे अपर लेवल हो, सबको क्या करते हैं, ये इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है इस चीज़ के regarding. ओके, इसके बाद हम बात करते हैं सिस्टम ऑडिट। सिस्टम ऑडिट क्या है, review and evaluation of control and computer system. इसमें हम क्या करते हैं, जितने भी हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें हम क्या करते हैं, जो कंट्रोल सिस्टम हमने लगा रखे हैं और जो कंप्यूटर सिस्टम है, मान लो कि हम सीसीटीवी भी हम कह सकते हैं, ठीक है, इन सब चीज़ों को हम क्या करते हैं, इस चीज़ के regarding हम क्या करते हैं, इवेलुएट करते हैं इनको कि यार ठीक से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। Examination and evaluation of the process in terms of computerization and data processing. तो जितने भी हमारे डाटा प्रोसेसिंग सिस्टम है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जहाँ से हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, या कोई ऐसा टेक्निकल सिस्टम है, उसको इंक्लूड किया जाता है किसके अंदर, सिस्टम ऑडिट के अंदर। The main objective of system audit is to provide security to user of computerise system. तो मेनली इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि जो जितने भी हमारे जो कंप्यूटराइज जो वर्क हो रहा है वो हमारा सही से वर्क हो रहा है, कहीं उसके अंदर ऐसा तो नहीं है हैकिंग वगैरह चीज़ इन्वॉल्व तो नहीं है। तो इस चीज़ को देखने के लिए हम कौन सी ऑडिट करते हैं, सिस्टम ऑडिट करते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं सेफ्टी ऑडिट। सेफ्टी ऑडिट में क्या करते हैं, under this audit it is ensured that there is a proper safety at the work place for the workers in the organisation. अब आपको पता है कि जो वर्कर्स हैं वो जो है ऑर्गेनाइजेशन में क्या करते हैं, वर्क करते हैं, ठीक है। फैक्ट्री प्लेसेस के अंदर क्या है, काफ़ी हार्मफुल चीज़ें हो, हार्मफुल ऐसे मतलब कि प्लेसेस होते हैं जहाँ पे उनको खतरा रहता है कि कहीं कोई प्रॉब्लम ना फेस हो जाए। जैसे कि अगर बात की जाए दिल्ली के अंदर बात की जाए तो अभी अभी रिसेंटली कुछ टाइम पहले फैक्ट्री के अंदर आग लग गई थी, जिसके अंदर काफ़ी सारे जो वर्कर्स थे उनकी डेथ हो गई थी। तो इस तरह से बचाने के लिए, वर्कर्स को बचाने के लिए कई तरह के सेफ्टी मेजर्स अपनाने पड़ते हैं ऑर्गेनाइजेशन को। तो उन मेजर्स को चेक करने के लिए जो ऑडिट की जाती है वो होती है safety audit. Okay, information is collected regarding the total health of the company and safety management system. इसके अंदर जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है वो किसके regarding, total health of the company and safety management. जो कंपनी ने सेफ्टी मैनेजमेंट टूल्स अपना रखे हैं क्या वो सही से वर्क कर रहे हैं? अब आपने कई जगह देखा होगा किसी कई कई ऑर्गेनाइजेशन में क्या होते हैं, फायर एक्सटिंग्विशर लगे होते हैं, ठीक है, बट होता तो है, लगे तो होते हैं, बट आज तक क्या कभी किसी ने ट्राई करा है कि ये वर्क करते भी या नहीं करते? तो इस चीज़ के रिगार्डिंग कंपनी क्या करती है, ऑडिट करती है कि क्या ये सब चीज़ें जो टूल्स एंड टेक्निक यूज कर रही है कंपनी, क्या रियलिटी में वो चीज़ वर्क कर भी रही है नहीं कर रही है। Safety audit is mandatory for hazardous industry in India, और हजार्डियस इंडस्ट्रीज के लिए सेफ्टी ऑडिट जो है मैंडेटरी है। अगेन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से निकल के आता है, तो असर्शन रीजन में क्वेश्चन आराम से बन सकते हैं यहाँ से। ओके सो फ्रेंड्स, ये थी टोटल जो कंसेप्ट्स थे, uh, जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स थे इस यूनिट के अंदर। तो मैंने आपके साथ सारे कंसेप्ट्स जो है डिस्कस कर लिया है। होप आपको अंडरस्टैंड हो गए होंगे। अगर आपको कहीं भी प्रॉब्लम फेस हुई है या आपको लगा है कि ये कंसेप्ट आपको प्रॉपरली समझ नहीं आया तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो अलग से बना दूंगा। ओके, बाकी मैंने कोशिश पूरी करी है और काफ़ी मेहनत भी लगी है पूरी सारी पीडी इसमें पीपीटी को बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है और उसको एक्सप्लेन करने में, उसके बाद इसको अपलोड करने में। सो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, और हाँ अगर आपका कोई सजेशन हो तो प्लीज़ वो भी बताना ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को इम्प्रूव कर लूँ। Thank you friends for watching.